पहला पॉइंट है, हमें भोजन कहाँ से प्राप्त होता है? तो भोजन पौधे और जंतुओं से प्राप्त होता है। शाकाहारी कौन होते हैं? सब लोग जानते हैं, वेजिटेरियन जो केवल पेड़ पौधे खाते हैं, मांसाहारी जो केवल जंतु खाते हैं, और सर्वाहारी यानी कि ओमनीवोर वो जो दोनों खाते हैं, प्लांट और एनिमल दोनों खाते हैं, उनको हम सर्वाहारी बोलते हैं। पोषक तत्व कौन से हैं? तो पोषक तत्व कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, विटामिन और मिनरल्स हैं, ठीक है। अगला है कार्बोहाइड्रेट। जो हम लोग खाते हैं कार्बोहाइड्रेट वो किस रूप में होता है? या तो वो स्टार्च रूप में, मंड को इंग्लिश में स्टार्च बोलते हैं, और या तो शुगर रूप में होता है। तो अब यहाँ से ये तीन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्वेश्चन आता है कि आप कैसे टेस्ट करेंगे कि किसी चीज़ में स्टार्च प्रेजेंट है। तो स्टार्च को प्रेजेंट यानी कि मंड, मंड का टेस्टिंग करने के लिए हम उस पदार्थ को, उस पदार्थ में दो तीन ड्रॉप हम आयोडीन सोल्यूशन के डालेंगे, ठीक है। आयोडीन विलयन डालने पर अगर उसका रंग नीला या काला हो जाता है तो उसमें स्टार्च प्रेजेंट है। प्रोटीन के लिए क्या करेंगे? प्रोटीन, जैसे मान लीजिए किसी भी चीज़ में हमको प्रोटीन टेस्ट करना है तो उसका पहले पेस्ट बनाएंगे, उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, फिर उसमें कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा की दो तीन बूंदें डालेंगे। अगर उसका रंग बैगनी हो जाता है तो आप प्रोटीन, उससे पता चलेगा कि उसमें प्रोटीन है, ठीक है। इसमें नीला काला था, इसमें बैगनी था। और वसा के लिए तो हम लोग अपने घर में ही करते हैं, आप देखते होंगे कि आप मूँगफली लीजिए, मूँगफली को किसी कागज़ में टुकड़े में रख के कूट दीजिए, ठीक है, पीस दीजिए। अगर उस कागज़ के टुकड़े पर तेल के धब्बे आ जाएंगे तो इसका मतलब उसमें फ़ैट है, वरना नहीं। अब इनसे हमको प्राप्त क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट से हमको एनर्जी मिलती है, फैट से भी हमको एनर्जी मिलती है, लेकिन कौन, कौन ज़्यादा एनर्जी देता है? तो फैट हमको ज़्यादा एनर्जी देता है, ठीक है। प्रोटीन आ, क्या करता है? शरीर में, शरीर की वृद्धि करने में, ठीक है, तो ग्रोथ के लिए, ग्रोथ के लिए और स्वस्थ रखने में शरीर वर्धक भोजन होता है एक तरीके का। विटामिन रोगों से लड़ने में हेल्प करता है, आँख, अस्थियाँ, दांत मजबूत बनाता है। विटामिन कितने प्रकार के हैं? तो vitamin A, B, C, D, E और के, ठीक है। बी कॉम्प्लेक्स क्या होता है? B complex is a group of vitamin, vitamin का एक ग्रुप होता है। अब यहाँ पे मैंने शॉर्टकट में समझा दिया था, आ, मैंने अपने नोट्स को बहुत प्रिसाइज, बहुत छोटा रखा हुआ है ताकि आप लोग जल्दी से जल्दी इसका कई बार रिवीजन करें और कई बार इसको सुनिएगा। विटामिन ए से त्वचा और आँख सही होती है, आँख की दिक्कतें सही होती हैं। विटामिन सी का बताया था कि रोगों में से लड़ने में हेल्प करता है। विटामिन डी बोन और टीथ के लिए इंपॉर्टेंट है, प्लस कैल्शियम यूज़ करने में हेल्प करता है। ये इंपॉर्टेंट है, मैंने ब्लैक पेन से लिखा हुआ है कि विटामिन डी का यूज़ कैल्शियम यूज़ करने में भी हेल्प होता है। तो हमारी बॉडी में कैल्शियम होती है, उसका यूज़ करने में हेल्प करता है। और विटामिन डी सूर्य के प्रकाश में बनता है। मिनरल्स पे, मिनरल्स का रोल क्या होता है? मिनरल्स मिनरल्स यानी कि खनिज लवण शरीर के उचित विकास के लिए और स्वास्थ्य के लिए बहुत हेल्पफुल होता है। अब यहाँ पे हम पढ़ते हैं रफेज यानी कि आहारी रेशे, जिसको रुच्छांश या फिर आहारी रेशे बोलते हैं। तो अभी मैंने बताया कि वो सारी चीज़ें तो इंपॉर्टेंट हैं ही है, उसके अलावा ये दो भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे शरीर के लिए, ठीक है। तो इसमें ये क्या होता है, ये पादप पदार्थों से मिलते हैं। इनका स्रोत खाद्यांश, दाल, आलू, ताज़े फल होते हैं। ये करते क्या है, मेन इंपॉर्टेंट का काम है, बिना पचे भोजन को बाहर निकालने में ये हेल्प करते हैं, ठीक है। पानी का तो पता है, पानी आ, क्या करता है, जो जितना भी हम पोषक तत्व अभी ऊपर लिए हैं हमने, उनको एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है और वेस्ट मटीरियल निकालने में, यूरिन के थ्रू जो वेस्ट मटीरियल निकलता है उसमें भी ये हेल्पफुल होता है। भोजन पकाने से पोषक तत्व की हानि हो जाती है, तो हमें ज़्यादा पका हुआ भोजन नहीं खाना चाहिए। विटामिन सी आसानी से गर्मी में नष्ट हो जाता है, इसका मतलब विटामिन सी को अगर हम गर्म करते हैं तो ये नष्ट हो जाएगा। अब देखेंगे अपने रोग क्या होते हैं, जो वे रोग जो पोषक तत्वों की कमी से होते हैं, जैसे विटामिन ए की कमी से कलर ब्लाइंडनेस हो जाता है, विटामिन बी वन से बेरी बेरी रोग हो जाता है, विटामिन सी से स्कर्वी हो जाता है, विटामिन सॉरी कैल्शियम से बोन और टीथ का डीके हो जाता है, विटामिन डी से रिकेट हो जाता है, आयोडीन से घेंगा या गोइटर रोग हो जाता है, और आयरन की कमी से अरक्तता यानी कि एनीमिया रोग हो जाता है, ठीक है। ये रोग, ये वन लाइनर क्वेश्चन आते हैं, इसीलिए आपको आपको ऐसे ही याद करना पड़ेगा। आहार क्या होता है, जिसमें पोषक तत्व तो होते ही हैं, यानी कि कार्बोहाइड्रेट, फैट और मिनरल्स वगैरह तो होते हैं, उसके साथ में रुचांश और पानी भी होता है, जो कि मैंने अभी बताया था। अब नेक्स्ट चैप्टर है फाइबर। तो फाइबर क्या होते हैं, यानी कि जो कपड़े में जो महीन रेशे निकलते हैं उन तागों की पतली लड़ियों को हम फाइबर कहते हैं। अब ये दो टाइप के होते हैं, एक तो प्राकृतिक यानी कि नेचुरल, एक सिंथेटिक। प्राकृतिक जो होते हैं वो पेड़ पौधे या जंतुओं से प्राप्त होते हैं, जैसे कि सूती यानी कि कॉटन, जूट, रेशमी, ऊनी, ऊन पेड़ से प्राप्त होता है ना, तो इस तरीके से। सिंथेटिक क्या होते हैं, सिंथेटिक जिनको हमने बनाया है, यानी कि man made, polyester, nylon, acrylic, इस टाइप में। ये सारे एनसीईआरटी के पॉइंट है, मैंने कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं किया है क्योंकि एनसीईआरटी से ही सीधा सीधा पेपर आता है। मैंने ऐसे ही 113 मार्क्स पाए हैं। रुई, रुई के बारे में बताया गया है कि कपास के पौधों से प्राप्त होती है, और कपास के जो पौधे होते हैं ये काली मृदा में लगाए जाते हैं और मतलब गर्मी वाले सीजन में लगाए जाते हैं। कपास बॉलों से, इसमें होता है कि मैं पिक्चर्स भी ऐड कर रही हूँ तो थोड़ा मेहनत ज़्यादा लगी है मेरी, लेकिन आप लोग शेयर ज़रूर करिएगा और लाइक भी करिएगा। कपास बॉलों से, जो कपास की बॉल होती हैं उनसे ये हाथ से हटाया जाता है, हाथ से निकाली जाती हैं, ठीक है। और बीजों का कंकटन द्वारा अलग किया जाता है, इसे कपास ओटना कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, कपास ओटना, यानी कि। नेक्स्ट है जूट। जूट को हम पटसन भी बोलते हैं, ये प्लांट से प्राप्त होते हैं और ये इसकी खेती वर्षा ऋतु में होती है। वेस्ट बंगाल, बिहार और असम क्षेत्र में ये ज़्यादा पाए जाते हैं। अब स्पिनिंग के बारे में पढ़ेंगे। कताई क्या होता है, तो कताई का मतलब है रेशों से तागा बनाने की प्रक्रिया। जो रेशे होते हैं उससे जब फिर तागा प्रॉपर बनाया जाता है उसको हम स्पिनिंग बोलते हैं। टक, तकली, तकली एक प्रकार की डिवाइस है, युक्ति है जो स्पिनिंग यानी कि कताई के काम आती है। इसके अलावा चरखा भी कताई के काम, यानी कि देखिए तागों से, सॉरी रेशों से जो तागे बनाए जाते हैं उसको हम कताई बोलते हैं या फिर स्पिनिंग बोलते हैं। ये इंपॉर्टेंट है कि खादी ग्राम उद्योग आयोग का गठन कब हुआ था, 1956 में हुआ था।
तागों से वस्त्र बनाने की कौन सी विधि है? तो तागों से वस्त्र बनाने की दो विधियाँ हैं, एक हो गया बुनाई, एक हो गया बंधाई, यानी कि वीविंग एंड निटिंग। और ये बुनाई कैसे होती है? कर करघों से होती है, मैं पिक्चर्स ऐड कर दूंगी, करघों से होती है, इसे हैंडलूम भी कहते हैं इंग्लिश में। अब ये नेक्स्ट चैप्टर है। पदार्थ के गुण कौन से होते हैं? तो पदार्थ देखने में अलग अलग होते हैं, यानी कि जो मैटर होते हैं, anything which occupies space and have mass is called matter, बहुत बच्चों वाली डेफिनेशन है। तो इनमें कठोरता अलग अलग होती है, विलेय यानी कि घुलनशील होते हैं या नहीं भी हो सकते हैं, जल में तैरना है, कुछ जल में तैरते हैं, कुछ जल में डूब जाते हैं। पारदर्शिता यानी कि कुछ पारदर्शी ट्रांसपेरेंट होते हैं, कुछ ट्रांसपेरेंट नहीं होते हैं और कुछ ट्रांसलूसेंट होते हैं। ट्रांसलूसेंट मतलब जिनसे हल्का हल्का दिखता है, प्रॉपर साफ नहीं दिखता। पदार्थ ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से कई सारी विधियाँ आप पढ़ेंगे कि कि दो या दो से अधिक पदार्थ अगर मिक्स हो गए तो उनको अलग करने की कितनी विधियाँ हैं। तो जो एनसीईआरटी बुक में लिखी है मैंने वो डाली हुई है। पहली है हस्त हस्त चयन यानी कि हाथ से बीन लेना, जैसे हम लोग दाल चावल मिल जाता है तो हाथ से बीन लेते हैं। थ्रेसिंग, थ्रेसिंग का मतलब होता है सूखे पत्तों की डंडियों से जो वो होते हैं ना अनाज होते हैं उनको अलग करना। फिर अगला है विनोइंग, विनोइंग का मतलब होता है निष्पावन, भारी और हल्के अवयव को पृथक अना करना, इसे अनाज से भूसा अलग किया जाता है। आपने देखा होगा कि गांव में चलनी लेकर के हवा चलती है ना, तो फिर वो भारी कर नीचे बैठ जाते हैं अनाज के और भूसा भूसा अलग हो जाता है। सी सीविंग यानी कि चालन क्या होता है, आटा चाल करके अलग किया जाता है ना, जिसमें दो अलग अलग साइज़ के अगर मिक्स हो गए हैं तो उनको चाल करके हल महीन साइज़ वाला नीचे चला जाता है और मोटा वाला चलनी में रह जाता है। सेडिमेंटेशन, जो भारी कण होते हैं वो पानी में नीचे, इस, इसके लिए पानी में मिक्स होना बहुत ज़रूरी है कि पानी में भारी कण नीचे बैठ जाते हैं और हल्के कण या पानी पानी साफ पानी ऊपर बचता है। डिसेंटेशन, तो ये दोनों प्रोसेस आस ही पास होते हैं कि मिश्रण को बिना हिलाए, जैसे पानी में आ, मिट्टी पड़ी, रेत पड़ी तो रेत नीचे बैठ गई, तो जब बिना हिलाए जल को मिट्टी से मिट्टी सहित उड़ेल देना यानी कि जल अलग कर लेना, इसी को हम बोलते हैं डिसेंटेशन। जैसे इसका यूज़ पानी और तेल को अलग करने के लिए किया जाता है। फिल्टर तो जानते ही हैं, छानना, जैसे चाय वगैरह छानी जाती है। इवोपरेशन का यूज़ कहाँ होता है, ये यूज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, समुद्र जल से नमक निकालने के लिए किया जाता है। इवोपरेशन का मतलब होता है कि पानी का भाप बन जाना, ठीक है, पानी का भाप बन जाना, वेपर बन जाना। कंडेंसेशन, कंडेंसेशन का जस्ट उल्टा होता है उसका कि वाष्प का पानी बन जाना, ये होगा कब, ये इंपॉर्टेंट है, अभी आगे भी आप पढ़ेंगे। गैस का वाटर बन जाना, तो ये होता कैसे है, जब टेम्परेचर कम होता है, ठीक है, जब टेम्परेचर कम होता है तब कंडेंसेशन होता है, इसको संघनन बोलते हैं। सोल्यूशन किससे मिलके बना होता है, सोल्यूशन दो चीज़ों से मिलके बना होता है, सल्यूट एंड सॉल्वेंट। यानी कि अगर पानी में अगर हमको नमक डालना है तो नमक इज़ अ सल्यूट यानी कि विलेय, और जो ज़्यादा चीज़ है वो क्या हो गया, सॉल्वेंट यानी कि विलायक। तो अब कंसनट्रेटेड सॉरी सैचुरेटेड सोल्यूशन क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा कि अगर मैं इतना सा पानी लेती हूँ और उसमें मैं चीनी डाल रही हूँ तो एक समय ऐसा आएगा कि चीनी घुलना बंद हो जाएगी, ठीक है, उस उस तब उस सोल्यूशन को हम कहते हैं सैचुरेटेड या संतृप्त सोल्यूशन। जब विलेय और अधिक ना घोला जा सके तो उसे बोलते हैं सैचुरेटेड सोल्यूशन, और जब और घोला जा सके तो अनसैचुरेटेड हो जाएगा।
और जो हमारे चारों ओर जो परिवर्तन होते हैं वो उत्क्रमित, उत्क्रमित की इंग्लिश होती है रिवर्सिबल। कुछ तो रिवर्सिबल होते हैं, कुछ नहीं होते। इनके बारे में आप अगले आगे की क्लास में पढ़ेंगे जब क्लास सेवन की मैं अपलोड करूँगी। ये है नेक्स्ट चैप्टर। पौधे लक्षणों के आधार पर पौधों के तीन कैटेगरी हैं, एक है शाक, झाड़ी और वृक्ष। शाक क्या होते हैं तो इनकी मैं पिक्चर ऐड कर दे रही हूँ। हरे कोमल जो तने होते हैं, जिनके हरे कोमल तने होते हैं और छोटे होते हैं ये, इनकी कई शाखाएं नहीं होती हैं, ठीक है। झाड़ियों में शाखाएं तने के आधार से, यानी कि तने के आधार से ही बटी जाती हैं और तना कठोर होता है लेकिन मोटा नहीं होता। वृक्ष को तो आप जानते ही हैं, तने मोटे होते हैं, शाखाएँ ऊंची होती हैं, ऊंचे पे होती हैं। अब यहाँ पे है विसर्पी लता और आरोही लता कौन सी होती है, ये आरोही है, ठीक है। तो विसर्पी लता को इंग्लिश में क्रीपर बोलते हैं। कमज़ोर तने वाले पौधे सीधे नहीं खड़े हो पाते, ये भूमि पर फैल जाते हैं, यानी कि जो भूमि पर ऐसे ऐसे करके फैले रहते हैं उनको हम क्रीपर्स बोलते हैं। और क्लाइंबर्स देखा होगा, मनी पेड़ का, मनी प्लांट अगर आपने देखा है तो किसी की सहायता से ऊपर चढ़ जाते हैं, या अगर आपने कोई डंडा रखा हुआ है तो उस पर ऐसे ऐसे करके लिपट जाएंगे, तो उसको हम क्लाइंबर्स बोलते हैं। तने का कार्य क्या होता है, तो तने का कार्य होता है मिनरल यानी कि खनिज और जल का संवहन करना, ट्रांसपोर्ट करना from one part to another. एक लीव से, ऑब्वियसली लीव में खाना बनता है तो लीव से सारे पार्ट में ले जाना, तो ये सारा काम इनका होता है। अब पत्तियाँ, पत्तियाँ क्या होते हैं, ये सारे point wise statement wise question आते हैं कि वह भाग, यहाँ मैंने डायग्राम बनाया है कि वह भाग जो तने से जुड़ा होता है इसको बोलते हैं पर्णमध्य, ठीक है। फिर अगला है ये जो ग्रीन वाला पूरा पार्ट होता है इसको बोलते हैं फलक, ये वाला पूरा पार्ट, ये पूरा हिस्सा इसको बोलेंगे फलक और यानी कि लैमिना। और रेखित संरचना, ये जो लाइंस पड़ी हैं इनको सिराएँ बोलते हैं, बीच वाली को मध्य सिरा बोलते हैं और इस पूरी डिज़ाइन को बोलते हैं शिला विन्यास। शिला विन्यास दो टाइप की होती हैं, एक जलिका, जालिका रूपी, एक समांतर। तो ये जालिका रूपी वाला तो आप देख रहे हैं, समांतर वाला घास के पत्तों में होती है, ऐसे ऐसे करके ये सारी लाइन समांतर होती हैं, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वाष्पोत्सर्जन, क्योंकि अभी आगे के चैप्टर्स में आप पढ़ेंगे इसका नाम, तो वाष्पोत्सर्जन का मतलब होता है कि असल में होता क्या है, अभी ये आगे की क्लास में है लेकिन मैं बता दे रही हूँ। पत्तियों में छोटे-छोटे वातरंध्र पाए जाते हैं जिसको स्टोमेटा बोलते हैं। स्टोमेटा से ये गैसेस का तो एक्सचेंज करते करते साथ में जो एक्सेस वाटर होता है, एक्स्ट्रा पानी, उसको भाप के रूप में निकाल देते हैं। तो पत्तियों से निकालने वाली जल की बूंदें जो जल वाष्प के रूप में निक-, निकलती हैं उसे हम बोलते हैं वाष्प, वाष्पोत्सर्जन यानी कि ट्रांसपीरेशन। अब फोटोसिंथेसिस तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि, अ, पत्तियां क्या करती हैं, प्रकाश यानी कि सनलाइट और हरे पदार्थ यानी कि क्लोरोफिल की उपस्थिति में जल और कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हुए भोजन बनाती हैं और क्या रिलीज़ करती हैं, ऑक्सीजन रिलीज़ करती हैं। इस प्रक्रिया को हम प्रकाश संश्लेषण कहते हैं।
पौधे अपना भोजन किस रूप में स्टोर करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टेंथ में भी, टेंथ के चैप्टर्स में भी ये पॉइंट है कि पौधे अपना भोजन स्टार्च के रूप में स्टोर करते हैं। जैसे इंसान अपना भोजन ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर करता है। अब जड़ों के बारे में पढ़ेंगे। जड़ें पौधे को मिट्टी से मजबूती से जकड़े रखती हैं, इनका कार्य है, और साथ में ये जल का अवशोषण, जल को एब्जॉर्ब भी करती हैं। तो जड़ें होती कितनी टाइप की हैं? दो टाइप की, मूसला जड़ें और झकड़ा या रेशेदार जड़ें। मूसला जड़ें जो होती हैं उनको हम टैप रूट बोलते हैं, ठीक है। मूसला जड़ों को हम टैप रूट बोलते हैं। और मूसला जड़ें, इनके पिक्चर्स आप देख रहे होंगे कि, और इसमें जो एक्स्ट्रा साइड में जड़ें निकली होती हैं, ये मेन जड़ है उससे ऐसे ऐसे करके जो जड़ निकली होती है इसको हम बोलते हैं पार्श्व जड़, यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं लेटरल रूट। और झकड़ा जड़ें क्या होती है, इनमें कोई मेन रूट नहीं होती है, सारी ऐसे ऐसे करके फैली होती हैं, तो उनको बोलते हैं फिब्रस रूट। खाने वाली जड़ें कौन सी होती है, तो ये तो ईवीएस में भी पूछा गया। खाने वाली जड़ें जा, गा, गाजर, मूली, शकरकंद, सलजम और टैपियोका। टैपियोका ईवीएस में है जो केरल में खाया जाता है। पुष्प, पुष्प के भाग देखते हैं, पुष्प के कितने भाग होते हैं, तो बाहदल, पंखुड़ी, पुंकेश्वर, स्त्रीकेसर। पिक्चर्स में आप देख रहे होंगे। तो पुंकेश्वर ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर पूछा जाए पुष्प का नर भाग कौन सा होता है, यानी कि मेल पार्ट और फीमेल पार्ट। नर पार्ट को हम पर पुंकेश्वर बोलते हैं, इसको इंग्लिश में बोलते हैं स्टैमिन। इसके दो पार्ट होते हैं, एंथर और फिलामेंट। एंथर में ही परागकण होता है जो कि रिप्रोडक्टिव यूनिट होती है, जिससे आगे जा कर के दूसरे फूल वगैरह बनते हैं। और जो ये स्त्री केसर है, स्त्री केसर को हम कार्पेल बोलते हैं या पिस्टल भी बोलते हैं। इसके तीन पार्ट होते हैं, वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। तो ये ऊपर वाला वर्तिकाग्र, ये जो मटकी जैसा शेप होता है वर्तिका, और ये जो शेप होता है यहाँ अंडाशय, यहाँ अंडा स्टोर होता है। अगला चैप्टर है जॉइंट्स, यानी कि हम संधियों के बारे में पढ़ेंगे। जॉइंट समझते हैं ना, दो बोन्स को जोड़ने के लिए जो बीच में जॉइंट लगी होती है उसको हम संधि बोलते हैं। अभी कितने टाइप की है उनके बारे में पढ़ते हैं। कंदुक खलिका संधि यानी कि बॉल एंड सॉकेट संधि, यह हाथ को पूर्णतः वर्तालुकार घुमाते हैं, यानी कि जब देखते हैं कोई भी चीज़ गोल गोल पूरी घूम जाती है वहाँ पे ये संधि लगी होती है। धुराग्र संधि, धुराग्र संधि गर्दन और सिर में होती है, ये केवल आगे पीछे या दाएं बाएं कर सकते हैं, इसको गोल गोल नहीं घुमा सकते। हिंज संधि क्या होती है, एक दिशा में गति करती है, ठीक है, जैसे कोहनी और घुटने, या तो ऐसे ऐसे जाएगी या तो ऐसे ऐसे जाएगी, ठीक है, साइमल्टेनियसली आप नहीं कर सकते हो। अचल संधि यानी कि फिक्स संधि जो नहीं घूमती है, जैसे कि कहाँ पाई जाती है, हमारे ब्रेन में, ठीक है, ब्रेन में जो हड्डियों में जो जॉइंट्स होती हैं वो बिल्कुल भी हिल नहीं सकती, उनको हम फिक्स्ड संधि बोलते हैं। या जबड़े या कपाल के मध्य में भी होती हैं। मानव कंकाल में कितनी हड्डियाँ होती हैं, तो जब हम जन्म लेते हैं तब 305 ही एन सी ई आर टी के अकॉर्डिंग लिखा हुआ है, और 206 बड़े होने तक, क्योंकि कुछ हड्डियाँ जुड़ करके नई हड्डियाँ बन जाती हैं तो 206 हो जाती हैं ये। अगला है चेस्ट में पसलियाँ कितनी होती हैं, यानी कि रिब्स कितनी होती हैं, बारह बारह होती हैं, ठीक है, और इसको रिब केज, इस पूरे जाल को रिब केज बोलते हैं। मेरुदंड यानी कि बैकबोन, बैकबोन में बहुत सारी छोटी, ये बैकबोन है, बहुत सारी छोटी छोटी बोन्स होती हैं जिन्हें हम कशेरुका या फिर वर्टिब्रे कहते हैं।
स्टमक के नीचे जो अस्थियाँ होती हैं, यानी कि अगर ये है स्टमक तो इसके ये वाला हिस्सा जो होता है जहाँ पे ये पूरा आ, कंकाल में आप पिक्चर देख रहे होंगे, तो इसमें आ, क्या होता है, इन हड्डियों को पेल्विक बोन बोला जाता है, यानी कि श्रोणी अस्थियाँ बोला जाता है। ये वन लाइनर ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, तो आप बिल्कुल ऐसे सुन लीजिएगा, या फिर आपको नोट्स बनाने हैं तो आप देख के बना सकते हैं। कंकाल के वह भाग जो अस्थियों जितनी कठोर नहीं होती हैं लेकिन उन्हें मोड़ा जा सकता है। जैसे कान में देखा होगा, कान में क्या होता है, ये ऊपर वाले पार्ट में कुछ लगता है कि बोन जैसा है, लेकिन वो बोन होता नहीं है, उसको आराम से मोड़ सकते हैं, उसको हम कार्टिलेज बोलते हैं या उपास्थि बोलते हैं। अब केचुए के बारे में पढ़ेंगे। केचुए में कोई भी बोन नहीं होती, केवल मसल्स होती हैं, और इनके ये इंपॉर्टेंट है, इनके शरीर पे एक बाल जैसी संरचना होती है जो कि क्या करती है, मिट्टी को पकड़ के रखती है। अच्छा, इनका एक तरीका होता है कि पहले ये आगे वाला हिस्सा रिंग टाइप में होता है ना, ये पहले आगे वाला हिस्सा बढ़ेंगे फिर पीछे वाला, ऐसे करके ये बढ़ते चले जाते हैं। मिट्टी खाते हैं, अनपचे पदार्थ को बाहर निकालते हैं, जो जो अनपचा पदार्थ निकालते हैं, देखा होगा मिट्टी जैसा होता है, उसी से मिट्टी उपजाऊ बनती है। घोंघा यानी कि स्नेल, इसके ऊपर एक सेल होता है, सेल होता है, कोई बोन का बना नहीं होता है, ये बोन नहीं होती इसमें। पैर जो होते हैं स्ट्रॉन्ग मसल के बने होते हैं। इस ट्रीटमेंट वाइज क्वेश्चन आते हैं, इसीलिए मैंने छोटे छोटे पॉइंट्स में डाल दिया है। कॉकरोच के कितने जोड़ी पैर होते हैं? 3 जोड़ी पैर होते हैं, 2 जोड़ी पंख होते हैं, ऊपर एक बाह्य कंकाल होता है। आगे के पैर सक्रिय होते हैं और पीछे के पैर चौड़े होते हैं, और मसल्स होती हैं इनके में। और पक्षी, अगला पॉइंट है कि पक्षी उड़ पाते हैं। पक्षी क्यों उड़ पाते हैं, क्वेश्चन आएगा तो अब लिखेंगे कि क्योंकि जो बोन्स होती हैं, इनकी जो बोन्स बहुत खोखली होती हैं, यानी कि अंदर वायु प्रकोष्ठ होता है, जिसकी वजह से हल्की होती हैं और पीछे के पैर चलने में मदद करते हैं। और आपको पता है, हमको दिखता है कि इनके 2 पैर हैं, लेकिन इनके 4 होते हैं, लेकिन जो, जो आगे वाले 2 पैर होते हैं वही स्टार्टिंग में पंख बन जाते हैं। अब मछली की आकृति आप देख रहे होंगे कि आगे से पतला पीछे से पतला, ऐसा इसलिए होता है ताकि जब पानी आए तो पानी का फ्लो इधर उधर से निकल जाए, ठीक है। और इनकी आकृति धारा रेखीय होती है, यानी कि स्टीम लाइंड होती है, देखा ना, स्टीम लाइंड है ये। तैरने में आगे ये, ये वन लाइनर क्वेश्चन आता है कि इनकी आकृति कैसी होती है। तैरने में आगे का भाग एक और और पीछे विपरीत होता है, यानी कि आप ऐसे समझिए कि अगर ये ऐसे जा रही है तो पीछे वाली पूंछ ऐसे जाएगी, ठीक है। पंख, इनके भी जो पंख होते हैं, यानी कि ऊपर वाला जो फर होता है वो जल में संतुलन और दिशा निर्धारण का काम करता है। सांप का आपने देखा ही होगा कि अल्टरनेट चलते हैं सांप, ये देखिए साइन बना दिया है, वलयाकार गति करते हैं। अब यहाँ पे ये अरस्तु की बुक का नाम याद रखिएगा, गेट ऑफ एनिमल, जिसमें उन्होंने बहुत सारे क्वेश्चन पूछे हैं आ, कि जंतुओं से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? 21 जून को। किसने ये घोषित किया था? संयुक्त राष्ट्र द्वारा, यानी कि यूनाइटेड नेशन ने घोषित किया था। अगला है अनुकूलन, यानी कि एडेप्टेशन क्या होता है। अनुकूलन का मतलब होता है किसी जिन विशिष्ट संरचनाओं या स्वभाव के कारण पौधे या जीव अपने परिवेश में रह पाते हैं उन्हें हम अनुकूलन कहते हैं। जैसे अगर हम देखें कि बर्फ़ वाले इलाके में जो पेंगुइन रह पाती हैं तो वो उनका अनुकूलन हुआ है ना, वैसा तभी रह पाती हैं, हम लोग नहीं रह पाएंगे।
आवास क्या होता है? जहाँ सजीव रहते हैं उसे आवास बोलते हैं। स्थलीय मेनली एनसीईआरटी में दो आवास बताए गए हैं, स्थलीय और जलीय, यानी कि टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक। टेरेस्ट्रियल हैबिटेट वो होते हैं जहाँ पे जो लोग स्थल पे रहते हैं, और जो जल में रहते हैं उसको एक्वेटिक हैबिटेट बोलते हैं। दो घटक होते हैं, बायोटिक अबायोटिक। बायोटिक में क्या आता है? जो सजीव वाली चीज़ें आती हैं, जैसे पेड़ पौधे जंतु। अबायोटिक में निर्जीव वाली चीज़ें आती हैं, जैसे मिट्टी, वायु, जल, सूर्य प्रकाश, ऊष्मा आदि। परिनुकूलन क्या होता है? जैसे अभी हमने बताया था अनुकूलन, अब यहाँ है परि परिनुकूलन। तो ये क्या होता है? अल्प अवधि में, जैसे अगर हम लोग गए पहाड़ पे रहने के लिए तो स्टार्टिंग में बहुत दिक्कत होगी, लेकिन अगर मान लीजिए पंद्रह दिन रुके तो हम लोग को थोड़ा सा कंफर्टेबल हो जाएंगे। तो ये जो छोटे छोटे परिवर्तन होते हैं ये परिनुकूलन होते हैं, ये लंबे समय के लिए नहीं होते हैं। मरुस्थल के बारे में हम पढ़ेंगे कि मरुस्थल वाला कैसा होता है कि ऊँट के लंबे पैर होते हैं और गद्देदार पैर होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से इनको इतनी हीट नहीं लगती है, पसीना कम आता है, मल शुष्क होता है इन, इनका, और ये काफ़ी दिनों तक बिना पानी के रह पाते हैं। चूहे और सांप भूमि के अंदर रहते हैं, ये याद रखिएगा, भूमि के अंदर रहते हैं, ये रात में खाना खाने के लिए निकलते हैं क्योंकि दिन में गर्मी बहुत होती है। यहाँ के पौधों की क्या विशेषता होती है? क्वेश्चन आते हैं स्टेटमेंट वाइज कि मरुस्थलीय मरुस्थल में पौधे और जंतुओं की क्या विशेषता है, ऐसे करके। तो यहाँ पौधे वाष्पोत्सर्जन जो बताया था ना, ट्रांसपायरेशन, जो पानी निकालते हैं वो बहुत कम करते हैं, इसी वजह से इनकी जो पत्तियाँ होती हैं वो कटीली होती हैं, ठीक है। इनमें जो फोटोसिंथेसिस होता भी है, क्योंकि पत्तियाँ पहली बात कम भी होती है, भी है प्रकाश संश्लेषण वो तने में हो तने में होता है, यानी कि स्टेम में होता है। गड़े सॉरी जड़ें गहराई तक जाती हैं ताकि जल का अवशोषण कर सकें, क्योंकि जल की कमी होती है। पर्वतीय क्षेत्रों की क्या विशेषताएं होती हैं? तो वृक्ष शंक्वाकार होते हैं, यानी कि कोण आधार के होते हैं, कोण आकार के होते हैं। शाखाएं तिरछी होती हैं, कुछ की पत्तियां सुई के आकार में होती हैं। सुई के आकार में का भी रीज़न है, इसलिए होती हैं सुई के आकार में, ताकि बर्फ़ पड़े और नीचे गिर जाए, उस पर जमी ना रहे। जंतु की त्वचा मोटी होती है और फर ठंड से बचाते हैं। घास स्थल के लोगों की क्या विशेषता है? तो दो की विशेषता बताई गई, शेर के शेर के पैर नाखून लंबे होते हैं और रंग मटमैला होता है ताकि वो झाड़ियों में छिप के अपना शिकार कर सके। हिरन मजबूत दांत वाले होते हैं ताकि तने को चबा सके, पेड़ पौधे चबाते हैं ना इसीलिए। आँख दोनों ओर होती है, यानी कि जैसे पक्षियों की होती है ना, इधर भी और इधर भी, एक समय पे दो जगह देख पाते हैं। डॉल्फिन और व्हेल, क्योंकि जो मछलियाँ होती हैं वो गिल्स से सांस लेती हैं, लेकिन डॉल्फिन और व्हेल जैसे जंतुओं में गिल्स नहीं होती, तो ये अपने वात छिद्रों यानी कि ब्लो होल्स नेसल पैसेज से सांस लेते सांस लेती हैं। तो इनको जब सांस लेना होता है तो ये पहले ऊपर आती हैं पानी के, और तब तक के लिए काफ़ी देर तक पानी में बिना सांस लिए भी रोक रोक लेती हैं। जलीय पौधों की जड़ें जो होती हैं वो आकार में छोटी होती है, तना लंबा और खोखला होता है। खोखला इसलिए होता है ताकि ये पानी में रुक सके और हल्का होता है। पौधों में शोषण कैसे होता है? तो मैंने बताया था सूक्ष्म रंध्र यानी कि जिसे स्टोमेटा बोलते हैं, तो इसके द्वारा सी ओ टू ये लेती हैं और ओ टू निकालती हैं।
एक्सक्रीशन का मतलब होता है वेस्ट पदार्थ को निकालना, एक्सक्रीशन कहलाता है, यानी कि उत्सर्जन कहलाता है। रिप्रोडक्शन का मतलब होता है कि एक स्पीसीज़ द्वारा, एक जाति द्वारा अपने जैसे अन्य बच्चों को पैदा करने की प्रक्रिया प्रजनन। अगला चैप्टर है जिसमें बताया गया मेज़रमेंट के बारे में कि मेज़रमेंट जो प्र, आ, मापन की जो प्रणाली है वो सबसे पहले 1790 में फ्रांस में मीटर पद्धति की रचना हुई थी, ठीक है। तो मीटर पद्धति की रचना कब हुई है? 1790 में हुई है। कहाँ हुई है? फ्रांस में हुई है। किसी अज्ञात राशि की तुलना किसी ज्ञात राशि से करना ही क्या कहलाता है? मात्रक यानी कि यूनिट कहलाता है। जो हम मीटर सेंटीमीटर पढ़ते हैं ना, उसको हम यूनिट बोलते हैं। आजकल जो पद्धतियाँ हम यूज़ कर रहे हैं उसे अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली यानी कि एसआई यूनिट बोलते हैं। जैसे हमने पढ़ा होगा कि वर्क की यूनिट जूल होती है, तो एसआई यूनिट जूल होती है, ठीक है। इंटरनेशनल लेवल पे वो यूज़ होती है। लेंथ की एसआई यूनिट मीटर होती है। ये देखिए कुछ चेंजेस बताए गए थे कि एक मीटर से सेंटीमीटर कैसे जाएँ या सेंटीमीटर से मिलीमीटर कैसे जाएँ, और इसके लिए मैंने ऑलरेडी शॉर्ट वीडियो डाली है चार मिनट की, आप उसको देख सकते हैं। गति के प्रकार कितने होते हैं? तो गति के तीन प्रकार हैं, सरल रेखीय, वर्तुल गति यानी कि सर्कुलर मोशन और पीरियोडिक मोशन। तो ये दोनों तो आप समझ गए होंगे कि स्ट्रेट मोशन और सर्कुलर मोशन। आप पीरियोडिक मोशन क्या होता है? अपनी मीन पोजीशन, जैसे आपने देखा होगा घड़ी में जो नीचे लगा होता है जो ऐसे करके घूमते हैं, तो अपनी मीन पोजीशन के इधर उधर सेम डिस्टेंस कवर करता है, इसी को हम बोलते हैं पीरियोडिक मोशन, यानी कि एक समय अंतराल के बाद अपनी डिस्टेंस रिपीट करता है। दो टाइप की वस्तुएं होती हैं, दीप्त वस्तुएं और अदीप्त वस्तुएं। जिनका खुद का प्रकाश होता है उन्हें ल्यूमिनस थिंग्स बोलते हैं, और नॉन ल्यूमिनस जिनका खुद का प्रकाश नहीं होता है। प्रकाश सरल रेखा में गति करता है, ठीक है, हमेशा स्ट्रेट लाइन में गति करता है ये। जब प्रकाश के मार्ग में कोई अपारदर्शी वस्तु आ जाती है तो छाया बनती है, यानी कि छाया कब बनती है? जब कोई प्रकाश के मार्ग में कोई अपारदर्शी यानी कि जो जिसके आर पार नहीं देखा जा सकता, तब तब छाया बनती है। ये अगला चैप्टर है कि विद्युत सेल के बारे में पढ़ेंगे। विद्युत सेल के दो सिरे होते हैं, धनात्मक और ऋणात्मक, प्लस और माइनस। रासायनिक विद्युत सेल करता क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ठीक है। केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। सर्किट क्या होता है, एक सर्किट क्या होता है, देखिए कॉन्टिन्यूअस एंड क्लोज जो पाथ होता है जिससे करंट फ्लो होता है, इसी को हम बोलते हैं सर्किट। ऐसे बैटरी लगी होती है और ये कहीं से ब्रेक ना हो तो इसको हम बोलते हैं सर्किट। कंडक्टर और इंसुलेटर क्या होते हैं, यानी कि विद्युत चालक और विद्युत रोधक क्या होते हैं। जो पदार्थ विद्युत धारा उत्पन्न करते हैं उन्हें कंडक्टर बोलते हैं, जैसे मेटल्स जितने होते हैं, धातुएं। और विद्युत धारा जिन जिनसे प्रवाहित नहीं होती है वो इंसुलेटर होते हैं, जैसे कि प्लास्टिक हो गया और लकड़ी हो गया, कागज़ हो गया आदि। स्विच एक डिवाइस होती है जो परिपथ को तोड़ने या पूरा करने का काम करती है, यानी कि आपने देखा है ना, अगर स्विच ऑफ है तो उससे क्या होगा, करंट फ्लो नहीं होगा, स्विच ऑन है तो करंट फ्लो हो जाएगा। मैग्नेट की खोज किसने की थी? मैग्नस ने की थी, यूनान के रहने वाले थे और इन्हीं के नाम पे मैग्ने मैग्नेटाइट जो चुंबक है उसका नाम भी इन्हीं के नाम पे पड़ा है, ठीक है। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि मैग्नेटाइट का नाम इस वजह से पड़ा क्योंकि वो मैग्नीशिया नामक जगह से प्राप्त हुआ था।
या लोहे को आकर्षित करते हैं, ठीक है। ये जो चुंबक होते हैं वो लोहे को आकर्षित करते हैं। चुंबकीय पदार्थ वे पदार्थ होते हैं जो चुंबक की ओर आकर्षित होते हैं, यानी कि जो चुंबक की ओर आकर्षित होते हैं, जैसे लोहा, निकल, कोबाल्ट, ये चुंबकीय पदार्थ होते हैं, और जो नहीं होते हैं वो अचुंबकीय हो जाएंगे। तो मैग्नेट में होता क्या है कि दो पोल होते हैं, एक होता है north pole and south pole. अब ये ज़रूरी नहीं इधर ही नॉर्थ हो, दो, दोनों में से किसी एक तरफ होता है। चुंबक अपनी विरामावस्था, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर चुंबक अपनी विराम अवस्था में है तो हमेशा ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही रुकेगा, ठीक है। इसीलिए ज़्यादातर लोग जब जंगल वगैरह जाते हैं तो कंपास का यूज़ करते हैं, जिसमें वो बार मैग्नेट लगा होता है जो कि नॉर्थ साउथ डायरेक्शन को बताता है। चुंबक को गर्म करने पर या हथौड़े से पीटने पर या ऊंचाई से गिराने पर उसके गुण खत्म हो जाते हैं, यानी कि वो ख़राब हो जाता है। और ये तो पता होगा अपोजिट अट्रैक्ट, यानी कि विपरीत ध्रुव हमेशा अट्रैक्ट करते हैं, समान ध्रुव हमेशा दूर जाते हैं। यानी कि अगर हम कहें नॉर्थ और नॉर्थ क्या होगा तो ये हमेशा दूर भागेंगे, एक दूसरे की तरफ चिपकेंगे ही नहीं, और लेकिन नॉर्थ और साउथ होगा तो ये चिपक जाएंगे। ये अगले चैप्टर है जल का, पृथ्वी का दो तिहाई भाग जल से घिरा हुआ है। बुक का एक पेज, ये वन लाइनर पर क्वेश्चन आता है कि बुक का एक पेज बनाने में कितने, कितना पानी लगता है, तो दो ग्लास पानी का यूज़ होता है। एस टी कोलरिज की पोयम का नाम क्या है? Rime of the ancient mariner, ठीक है। वाटर साइकिल आप लोगों ने बचपन में पढ़ा ही होगा। जल चक्र का मतलब होता है जैसे पानी पड़ा हुआ है तो पानी पे पहले क्या हुआ, सूर्य की किरणें पड़ी, सूर्य की किरणें पड़ी तो ये वाष्प बना यानी कि वेपर बना, वेपर बन के क्या हुआ, संघनन हुआ। संघनन अभी पहले बताया था ना कि टेम्परेचर कम होने पे ये पानी में परिवर्तित हो जाता है, भाप पानी में परिवर्तित हो जाती है और फिर बारिश हो गई। तो इसी प्रक्रिया को हम बोलते हैं वाटर साइकिल। ये इंपॉर्टेंट नोट है कि एक के जी, ये जो डिब्बे वाला पोर्शन होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, तो उसको बिल्कुल नहीं छोड़ना है। एक के जी गेहूं देने वाले पौधे में, यानी कि एक किलो अगर जो गेहूं देता है पौधे में 500 लीटर क्षति होती है। कैसे क्षति होगी? अच्छा पौधे कैसे क्षति करेंगे? तो वाष्पोत्सर्जन के द्वारा, यानी कि ट्रांसपायरेशन जो बताया था ना, छेन से पानी निकल जाता है स्टोमेटा से, तो वही लगभग 25 बाल्टियों के बराबर पानी निकल जाता है, तो इतना वेस्ट होता है। वेस्ट क्या मतलब वो वाष्प बन के जल वातावरण में चला जाता है। ठंडे जल के गिलास से बाहर देखा होगा कि ठंडे जल के गिलास के बाहर बूंदें क्यों आ जाती हैं, तो बाहर की जो वायु होती है वो ठंडी हो गई, ठंडी हो गई तो क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन हो जाएगा, यानी कि क्योंकि आ, बाहर वाली जो एयर है वो ठंडी हुई तो ठंडी होके क्या बन जाएगी, आ, पानी बन जाएगी ना, तो आ, इसी को हम बोलते हैं कंडेंसेशन, अभी ऊपर पढ़ा था, तो इस इसी वजह से बाहर बूंदें दिखती हैं। वर्षा जल संग्रहण के दो तरीके इस बुक में बताए गए हैं कि एक तो छत के ऊपर जो पिक्चर आप देख रहे होंगे, और दूसरा सड़क के किनारे जो नालियाँ होती हैं वो धीरे धीरे रिस रिस के ज़मीन में ग्राउंड वाटर में चली जाती हैं, नालियों वाले से पानी जो वर्षा जल होता है। वायुमंडल, अगला वायुमंडल क्या होता है, जो अर्थ के चारों ओर जो कई किलोमीटर तक वायु की जो परत पाई जाती है इसी को हम बोलते हैं वायुमंडल। वायु में वायु अनेक गैसों का मिश्रण होती है, ठीक है। कौन कौन सी गैसें, 78% नाइट्रोजन होती है, 21% ऑक्सीजन होती है, 1% अन्य में सी ओ टू एंड अदर आ जाती है। उसके साथ में धूल और धुआं भी होता है और जलवाष्प भी, वाटर वेपर भी पाया जाता है।
ऑक्सीजन कैसी गैस है? ऑक्सीजन ज्वलनशील गैस है, ठीक है। किसी भी चीज़ को जलाने के लिए हमें ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, अगर ऑक्सीजन नहीं है तो वो चीज़ नहीं जल सकती। जैसे कोयले, सी का मतलब कोयला, कोल, उसको अगर हमने ओ टू की प्रेजेंस में जलाया तो सी ओ टू निकलेगी, ठीक है। और सी ओ टू कैसी गैस होती है? जब सी ओ टू की मात्रा ज़्यादा होती है तो वहाँ हमको घुटन महसूस होने लगती है। अच्छा, सांस लेते टाइम धूल के कण भी तो हमारे नाक द्वारा जाते हैं, लेकिन हमारे नाक में इसी वजह से बाल और म्यूकस जो चिपचिपा पदार्थ होता है वो इसी वजह से होता है ताकि वो धूल के कण हमारे लंग्स तक ना पहुँच पाएँ। जल उबालते समय बुलबुले क्या होते हैं? ये देखिए मैंने पॉइंट वाइज बनाया है, बहुत मेहनत लगी है तो थोड़ा सा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। जल उबालते समय बुलबुले जल में घुली वायु के कारण होते हैं। पौधे में, अब ये जरा पॉइंट समझिएगा कि पौधे भी ओ टू लेते हैं, ठीक है, ओ टू यूज़ करते हैं, लेकिन हम क्या पढ़ते आ रहे हैं कि ये सी ओ, सी ओ टू का यूज़ करते हैं और ओ टू निकालते हैं, लेकिन होता क्या है ये ओ टू ज़्यादा निकालते हैं, ठीक है, और सी ओ टू लेते ज़्यादा हैं, इसी वजह से हम कहते हैं ऐसा। पवन चक्की का उपयोग किस लिए होता है? ट्यूबवेल से पानी निकालने के लिए, आटा चक्की चलाने के लिए, विद्युत उत्पन्न करने के लिए। देखा होगा नाव में भी पवन चक्की लगी, ऐसे पंखा लगा होता है ताकि आ, क्या हो, नाव को एक डायरेक्शन मिलती रहे। जल के जो प्राणी होते हैं वो जल में ऑक्सीजन का यूज़ करते हैं, जल में घुली ऑक्सीजन का, और पौधे मिट्टी में मौजूद ऑक्सीजन का यूज़ करते हैं, जो थोड़ी बहुत करते भी हैं वो। अब ये ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पीएम मोदी ने 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की थी। इसका लक्ष्य क्या है? 2 अक्टूबर 2019 तक खुले में शौच से मुक्त भारत। ये हमारा आखिरी चैप्टर है, तो और मैंने एक्स्ट्रा मेहनत की है पिक्चर्स वगैरह ऐड करने में। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। लैंडफिल, लैंडफिल का मतलब होता है वो भराव क्षेत्र, वो निचली जगह जहाँ पे क्या करते हैं लोग कूड़ा वगैरह डाल देते हैं, और कूड़ा डालने के बाद उसको मिट्टी से फिर पाट दिया जाता है, जो उपयोगी चीज़ है उनको निकाल लेते हैं, उसके बाद मिट्टी से पाट देते हैं, उसी के ऊपर बिल्डिंग वगैरह बना दी जाती है। कंपोस्टिंग का मतलब होता है पदार्थों के डिकम्पोज होकर के खाद बनना, उसको कंपोस्टिंग बोलते हैं। तो दो कूड़ादान रखा जाता है, नीला और हरा। नीले में रीयूज़ वाली थिंग जैसे प्लास्टिक बॉटल रखा जाता है या फिर कांच की थिंग्स रखी जाती हैं, और हरे में प्लांट और एनिमल वाली थिंग रखी जाती है, जिसका जिसका यूज़ हम आगे आ, मिट्टी में मिला कर के करेंगे, क्योंकि वो डिकम्पोज हो जाती है, यानी कि ख़त्म हो जाती हैं आसानी से, जिससे मिट्टी उपजाऊ बन जाती है। वर्मी कंपोस्टिंग क्या होता है? वर्मी कंपोस्टिंग, वर्मी का मतलब ये होता है कृमि, ठीक है, कृमि मतलब केचुआ। तो लाल केचुए की मदद से जो कंपोस्ट बनाया जाता है उसको हम वर्मी कंपोस्टिंग कहते हैं। आप पिक्चर देख रहे होंगे कि विशेष संरचना, अच्छा लाल केचुए में होता क्या है कि इसमें एक स्पेशल संरचना पाई जाती है, स्ट्रक्चर पाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, जिसको बोलते हैं गिजर्ड, ठीक है, जो भोजन को पीसने के काम आता है, क्योंकि इसके दांत तो होते नहीं हैं, तो भोजन को पीसने के लिए ये यूज़ करता है। ये बहुत गर्मी और बहुत ठंडे में जीवित नहीं रह पाते हैं।
इसमें हम करते क्या है कि कुछ मिट्टी में हम सड़ा गला खाना डाल देते हैं और जिस जिस पे केचुआ उनको खा करके जो अपना वेस्ट मटेरियल निकालता है उसी से मिट्टी उपजाऊ बन जाती है। ये थे मेरे क्लास सिक्स के।
स्टार्ट होता है मुंह से। तो मुंह में होती है लाला ग्रंथि। ग्लैंड क्या होती है? ग्लैंड से कोई ना कोई रस निकलता है, ठीक है, या एंजाइम निकलता है। देखिए जो ग्लैंड पहले समझ लीजिए, ग्लैंड जो होती है उससे कोई ना कोई रस या एंजाइम निकलेगा। अब एंजाइम का काम क्या होता है, एक क्लास टेंथ में एक क्वेश्चन पूछा गया, what is enzyme, enzyme करते क्या है? तो एंजाइम करते क्या है कि कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल फूड में तोड़ देते हैं, ठीक है। कॉम्प्लेक्स फूड को क्या करते हैं, सिंपल में तोड़ देते हैं। मतलब समझिए, हम लोगों के जो सेल्स हैं ना, वो उनको समझ ही में नहीं आता है कि आप पिज़्ज़ा खा रहे हो, बर्गर खा रहे हो, कुछ भी खा रहे हो, उससे कोई मतलब नहीं है। उनको केवल इतना समझ में आता है जो सिंपल फूड है। सिंपल फूड जैसे उनको प्रोटीन भी नहीं समझ में आता, उनको अमीनो एसिड समझ में आता है, फैटी एसिड समझ में आता है, ग्लिसरॉल समझ में आता है, ग्लूकोज समझ में आता है, और कुछ नहीं समझ में आता। तो इसीलिए एंजाइम जगह जगह पर हैं जो कि उस खाने को, जो हम लोग खाना खाते हैं, उसको तोड़ने का काम करते हैं। तो सबसे पहले खाना मुंह में कौन सी ग्रंथि है? मुंह में है हमारी सलाइवरी ग्लैंड, जिसको बोलते हैं लाला ग्रंथि हिंदी में। उससे एक रस निकलता है जिसको बोलते हैं लार। लार में एक एंजाइम होता है। एंजाइम कौन सा एंजाइम है, वो मेन इंपॉर्टेंट नाम है, एमाइलेज है। कौन सा एंजाइम है? एमाइलेज। अब इस एंजाइम का काम क्या होगा? कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल फूड में तोड़ देना, यानी कि जटिल खाने को सिंपल खाने में तोड़ देना। तो जटिल खाना क्या है? इस खाने में मौजूद होता है मंड, यानी कि स्टार्च। स्टार्च को शुगर में, सिंपल शुगर में तोड़ने का काम करता है। यानी कि अगर पूछा जाए डाइजेशन कहाँ होता है, तो सिर्फ पेट में नहीं होता, डाइजेशन मुंह से ही स्टार्ट हो जाता है। तो सबसे पहला पॉइंट क्लियर हुआ। आप खाना कहाँ पहुंचा था, ये देखिए डायग्राम के थ्रू, खाना पेट, मुंह से गया था पेट में। तो चलिए पेट में पहुंचते हैं। पेट में क्या हुआ? पेट में फिर एक ग्रंथि है, जिस ग्रंथि का नाम है जठर ग्रंथि, यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड। गैस्ट्रिक ग्लैंड से तीन चीज़ें निकलती हैं, एच सी एल, पेप्सिन और म्यूकस। लाइन से याद रखिएगा, एच सी एल, पेप्सिन और म्यूकस। एच सी एल तो नाम सुना ही होगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एसिड होता है एक तरीके का, जो कि सबसे खतरनाक एसिड है। तो इतना खतरनाक होता है कि अगर स्किन पे पड़ जाए तो स्किन पूरी जल जाती है। लेकिन फिर सोचिए हमारे पेट में यही एसिड होता है, तो पेट में एच सी एल अम्ल है, इसका काम क्या है? एन सी ई आर टी में क्लास टेंथ में भी दो काम पूछे गए हैं, क्लास सेवन्थ में तो दो काम लिखे ही लिखे हैं। दोनों काम लाइन से याद रखिएगा। खाने को एसिडिक बनाना, क्यों खाने को एसिडिक बनाने की क्या ज़रूरत है, अभी आगे बताती हूँ मैं। फिर दूसरा काम होता है किल बैक्टीरिया इन फूड, खाने में मौजूद जितना भी बैक्टीरिया होता है उसको मार देना। अब ये खाने को एसिडिक क्यों बनाता है? क्योंकि आगे बैठा हुआ है एक पेप्सिन। पेप्सिन एक एंजाइम है, एंजाइम है इसका मतलब कुछ ना कुछ तोड़ेगा। तो एंजाइम कहता है मैं खाने पे अपना काम तभी करूँगा जब खाने को कैसा बनाओगे, एसिडिक बनाओगे। इसीलिए खाने को एसिडिक बनाने का काम एच सी एल करता है। तब पेप्सिन क्या करेगा, खाने में मौजूद प्रोटीन को तोड़ देता है, प्रोटीन को पेप्टोन में तोड़ देता है, क्योंकि प्रोटीन अभी कई बार टूटेगा, फाइनली एकदम अमीनो एसिड में टूट जाएगा आगे जा करके।
फिर क्योंकि एच सी एल इतना खतरनाक होता है कि इसको, इससे अपने पेट को बता, बचाने की बहुत ज़रूरत है, तो पेट को बचाने के लिए एस सी, जो एच सी एल से पेट बचाने का काम म्यूकस करता है, ठीक है। पेट के चारों ओर अंदर की ओर एक लेयर बन जाती है जो कि पेट के संपर्क में एच सी एल को नहीं आने देता। अब मैं आपको एक एक्स्ट्रा पॉइंट बताती हूँ, क्लास टेंथ में ये क्वेश्चन मेंशन है, जब पेट में एसिडिटी बढ़ जाती है तो हम कौन से बेस का यूज़ करते हैं। ऑब्वियसली अम्ल को हट न्यूट्रल करने का काम एक क्षार करेगा, क्षार मतलब बेस करेगा, तो हम लेते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। क्या लेते हैं? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, जिसको बोलते हैं एम जी ओ एच का होल ट्वाइस। क्या बोलते हैं? एम जी ओ एच का होल ट्वाइस। इसको लेते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, जो डाइजीन वगैरह पीते हैं ना उसमें यही होता है। फिर नेक्स्ट अब क्या होता है, खाना कहाँ पहुँचेगा? फिर मैं जाती हूँ, आमाशय था ना, स्टमक था, स्टमक से खाना कहाँ पहुँचा? छोटी आंत में। लेकिन छोटी आंत अभी इस पर कोई काम नहीं करेगी क्योंकि बगल में लीवर है और पेनक्रियाज है। तो लीवर और पेनक्रियाज के काम देखते हैं। लीवर क्या करेगा? लीवर सबसे पहली बात खुद एक ग्रंथि है, यानी कि खुद एक ग्लैंड है जो कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्लैंड है। तो इससे एक रस निकलता है, उस रस का नाम होता है बाइल जूस। क्या होता है? Bile juice. अब बाइल जूस क्या करेगा? खाने को बेसिक कर देगा। अभी खाना एसिडिक हो गया था ना, अम्लीय हो गया था, खाने को ये बेसिक बनाने का पूरा काम कर देगा। जैसे खाना, अब खाने को बेसिक क्यों बनाएगा, अभी आगे बताती हूँ मैं। ये जितना भी बाइल जूस होता है ये सारा गॉल ब्लैडर में, यानी कि पित्ताशय में, पित्त की जो थैली होती है, जिसमें आपने सुना होगा अक्सर वो हो जाती है, स्टोन बन जाती है, ठीक है, तो पित्त की थैली निकाल दी जाती है। पित्त की थैली में ये यही बाइल जूस स्टोर होता है और फिर धीरे धीरे ये स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुँचता है। अब पेनक्रियाज क्या करता है, पेनक्रियाज में दो एंजाइम होते हैं। अब जैसे कि मैंने बताया कि बाइल जूस क्या करता था, खाने को क्षारीय बना देता है। तो क्षारीय इसीलिए बनाता है क्योंकि पेनक्रियाज कहता है कि मैं अपने एंजाइम तभी भेजूंगा, मैं मेरे एंजाइम तभी काम करेंगे जब खाना कैसा होगा, बेसिक होगा, ठीक है। तो अब पेनक्रियाज के जो दो एंजाइम हैं उनका नाम है ट्रिप्सिन और लाइपेज। तो ट्रिप्सिन का काम होता है प्रोटीन को तोड़ना, तो जो बची हुई प्रोटीन है या फिर जो पेप्टोन टूटा था उसको फर्दर ट्रिप्सिन तोड़ देता है, और लाइपेज क्या करता है, फैट को तोड़ना, इतना काम। अब आता है स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, जो छोटी आंत होती है ये हमारी एलिमेंट्री कैनाल, यानी कि जितना एलिमेंट्री कैनाल में सब इन्वॉल्व होते हैं ना, एलिमेंट्री कैनाल में पूरा वो इसोफेगस से लेकर के आपका स्टमक और पेनक्रियाज, लीवर, ये सब होता है। तो इसका सबसे बड़ा भाग जो होता है हमारे पूरे पाचन सिस्टम का, उसमें सबसे लंबा भाग होता है एलिमेंट स्मॉल इंटेस्टाइन, जो कि साढ़े सात मीटर है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। एनसीईआरटी के क्लास सेवन्थ में इतना ही मेंशन है। तो अगर पूछा जाए कि जितना भी खाना है उसका कंप्लीट डाइजेशन कहाँ होता है, पूरी तरीके से पाचन कहाँ होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में उसके खुद के भी रस होता है, रस होगा तो ऑब्वियसली एंजाइम होगा, एंजाइम निकलते हैं और जो कि फाइनली क्या करते हैं, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में तोड़ देते हैं। ये पूरा फाइनली हमारा शरीर यही समझता है, ग्लूकोज, फैटी एसिड और अमीनो एसिड। तो कार्बोहाइड्रेट जो खाने में मौजूद होता है उसको ग्लूकोज में तोड़ देते हैं, फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ देते हैं और प्रोटीन को अमीनो एसिड में तोड़ देते हैं। क्लियर। अब यहाँ पे इसके बाद होता है विली। इसी स्मॉल इंटेस्टाइन में से, ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, इस पर फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है, उंगली नुमा संरचना बनी होती है जिसको विली बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं दीर्घरोम या रसांकुर। तो ये इसका काम क्या होता है, जितना भी खाना अब पच गया ना, एकदम महीन हो गया है, तो वो अब खाने को एब्जॉर्व करने का काम करता है, यानी कि ब्लड में ले जाने का। यही इसमें कैपिलरीज होती हैं खूब सारी ब्लड की, जिसके थ्रू ये एब्जॉर्व हो जाता है। अब फिर खाना कहाँ पहुँचाता है, छोटी आंत के बाद खाना पहुँचेगा बड़ी आंत में। तो बड़ी आंत में पानी, क्योंकि मेन मेन चीज़ तो एब्जॉर्ब हो गया खाना, तो अब जितना वेस्ट बचता है उसमें से पानी और नमक एब्जॉर्ब करने का काम बड़ी आंत करता है। फिर एनस के थ्रू जितना भी मल होता है वो निकल जाता है। स्टार फिश ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनसीईआरटी में इसको बॉक्स में मेंशन था, बॉक्स वाली पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो स्टार फिश जिसको तारा मछली भी कहते हैं, तो ये क्या करती है, कैल्शियम कार्बोनेट के जो कवच वाले जीव होते हैं, ऐसे जीव जिनके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि सी ए सी ओ थ्री की परत होती है, उनको खाती है। तो इसकी सबसे खास बात यह होती है कि यह अपने स्टमक को ही बाहर निकाल कर खाती है, ठीक है, मतलब इसका पेट अमाशय बाहर निकाल लेती है, फिर खाती है, फिर अमाशय को फिर से वापस चली जाती है। तो ऐसे क्वेश्चन आता है कि कौन सा जीव है जो अपना पेट बाहर निकाल कर के खाता है, तो स्टारफिश। अब घास खाने वाले जीव, देखिए जो घास खाने वाले जीव होते हैं उन वो सबसे कॉम्प्लेक्स फूड खाते हैं। तो एक मुझे याद है कि आई थिंक क्लास टेंथ में एक क्वेश्चन है भी कि शेर जो होते हैं या जो का-, कार्निवोर्स होते हैं उनकी छोटी आंत छोटी क्यों होती है, ठीक है, जैसे हम लोगों की छोटी आंत बड़ी है, तो शेर की जो छोटी आंत होती है वो बहुत छोटी होती है। तो उसका रीज़न ये होता है क्योंकि वो लोग मीट वगैरह खाते हैं या फिर, अ, मांसाहारी चीज़ें खाते हैं, तो इसी वजह से, अ, वो ईजिली डाइजेस्ट हो जाता है। जबकि जो घास होती है, घास सबसे कॉम्प्लेक्स होती है डाइजेस्ट होने में। तो इनमें होता क्या है, इनमें जो पेट होता है वो चार भागों में बटा होता है। देखिए घास खाने वाले जीव जो होते हैं इनको जुगाली करने वाले जीव भी बोलते हैं या रूमिनेंट भी बोलते हैं। देखिए रूम ना, रूमिनेंट भी बोलते हैं या जुगाली करने वाली, देखा होगा मुंह चलाते रहते हैं। तो ये करते क्या है, इनका पहले पेट जो होता है, पहला अमाशय जो होता है उसको रूमेन बोलते हैं। तो ये जल्दी से घास को निगल जाते हैं, मतलब चबाते नहीं है, पहले निगल जाते हैं और यहाँ पूरा खाना स्टोर कर लेते हैं। जैसे बंदर नहीं स्टोर करता है अपने गाल के इधर उधर, लेकिन इनका पेट में पूरा खाना स्टोर हो जाता है। भोजन का आंशिक पाचन रूमेन में हो जाता है, आधा पचता है आधा नहीं पचता। तो अमाशय के टोटल इनके जो पेट के चार भाग होते हैं। अच्छा, ये जो आधा पचता है उसके बाद में क्या करते हैं, ये पूरा पेट में चला गया, जैसे मान लीजिए पेट है, पेट में खाना चला गया, फिर धीरे धीरे फिर वापस मुँह में ये लाते हैं और मुँह चलाया करते हैं, जुगाली करते रहते हैं। तो इसे इसीलिए इसे जुगाल या कड कहा जाता है। और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रोमेंथम बोलते हैं, और इन जानवरों को रूमिनेंट बोलते हैं। तो वो आपको रोमेंथम, रूमेन और रूमिनेंट तीन नाम याद रखने हैं।
अब नेक्स्ट पॉइंट है कि घास में सेलुलोज होता है, ठीक है, बहुत कॉम्प्लेक्स है इसको डाइजेस्ट करना, और सेलुलोज के पाचन के लिए जीवाणु इनमें पाए जाते हैं, यानी कि इनमें का मतलब है ये जो जीव होते हैं इनमें जीवाणु को बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो कि सेलुलोज का पाचन करते हैं। और ये आगे वाला नेक्स्ट पॉइंट है कि घोड़ा खरगोश में जो ये वाले जीव होते हैं घोड़ा खरगोश, इनमें क्षुद्रांत मतलब छोटी आंत और बृहदांत मतलब बड़ी आंत, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन और जो लार्ज इंटेस्टाइन होता है उनके बीच में एक थैलीनुमा संरचना होती है, इसे अर्धनाल बोलते हैं। तो इन इसी अर्धनाल में ही वो जीवाणु पाए जाते हैं जो कि सेलुलोज का पाचन करते हैं। अब मैं अमीबा का ढंग से बता देती हूँ। अमीबा इज़ अ यूनिसेलुलर, ठीक है, यूनिसेलुलर का मतलब है इसमें केवल एक कोशिकीय जीव होता है, इसमें केवल एक कोशिका होती है। अब देखिए ये बीच में जो बैठा है न्यूक्लियस है, ठीक है, ये जो छोटी-छोटी दिख रही है धानियाँ हैं जिसको वैक्यूल्स बोलते हैं, और ये जो इसने मुंह बनाया है ना खाने के लिए, इसको बोलते हैं सीडोपोडिया या फिर फॉल्स फीट। तो ये खाना कैसे खाता है, देखिए ये अपना शेप बदलता रहता है। मान लीजिए अभी ये है, ठीक है, अगर इसको खाना दिखा तो अचानक से ये अपना शेप, इसको खाना मान लीजिए यहाँ दिखा तो अपना मुँह इस जगह ऐसे बना लेगा ऐसे। तो इस शेप को ही बोलते हैं सीडोपोडिया या पद, पदाब बोलते हैं, पदाब या फॉल्स फीट भी बोलते हैं, जो खाने के लिए मुंह बनाता है वैसा अपना शेप करता है। और फिर क्या होता है नेक्स्ट स्टेप में फाइनली वो जो खाना होता है वो फूड वैक्यूल में चला जाता है। खाना जो फूड वैक्यूल मतलब जो धानियाँ हैं उनमें वो खाना चला जाता है और अंदर चला जाता है। इस तरीके से बहुत ईजी सा है अमीबा का। अमीबा में केवल ये दो नाम याद रखिएगा, सीडोपोडिया और वैक्यूल्स। अब लास्ट है टीथ इन ह्यूमन। ह्यूमन में आठ वर्ष तक दूध के दांत गिर जाते हैं, बस ये डेटा याद रखना है। आठ वर्ष तक जो दूध के दांत होते हैं वो गिर जाते हैं। स्थायी दांत बत्तीस होते हैं। बत्तीस दांत में कौन-कौन से होते हैं? Incisor, canine, premolar, molar. Incisor, canine, premolar और मोलर। तो इंसीजर कितने होते हैं? आठ होते हैं। चार चार क्यों लिखा है? चार ऊपर चार नीचे, दो ऊपर दो नीचे, चार ऊपर चार नीचे, तो आठ चार आठ बारह, ऐसे याद रखिए। आठ चार आठ इंसीजर, कैनाइन चार, प्रीमोलर आठ और मोलर बारह। और इनका काम हमने शॉर्टकट में लिख दिया है यहाँ पे कि ये बाइटिंग करता है। इंसीजर का काम होता है बाइटिंग का, इसका काम होता है टीयर, टीयर मतलब फाड़ने का, और ये बाइट भी करते हैं ये भी। और इसका होता है चिव और ग्राइंड, यानी कि चबाने का और ग्राइंड मिक्स करने का। और फाइनली इसका भी काम हो जाता है चबाने का और ग्राइंड करने का। तो काम इतने इंपॉर्टेंट नहीं जितना इनका नंबर इंपॉर्टेंट है कि आठ चार आठ बारह।
सेवन्थ और एट्थ इसके सारे आपको चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जो भी थीम से रिलेटेड टॉपिक्स हैं उन वही चैप्टर में टॉपिक वाइज डाल रही हूँ।
और करती हूँ।
पहला हमारा पॉइंट है ऑटोट्रॉफ एंड हेटरोट्रॉफ। ऑटोट्रॉफ वो होते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं बाई प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस के द्वारा। हेटरोट्रॉफ वो होते हैं जो प्लांट पे डिपेंड होते हैं, चाहे वो डायरेक्टली चाहे वो इनडायरेक्टली। अब हेटरोट्रॉफ्स क्या, हेटरोट्रॉफ्स के अंदर देखिए आते कौन से हैं, हर्बीवोर नाम सुना होगा आपने, हर्बीवोर, हर्बीवोर्स, ठीक है, कार्निवोर्स,
और ओमनीवोर्स। अब इन तीनों में डिफरेंस बताती हूँ मैं। ये मैंने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि बुक में मेंशन नहीं था, लेकिन अभी मैं इसके साथ ही कंप्लीट करा देती हूँ। बहुत ईजी सा है। हर्बी, हर्बी वो होते हैं जो सीधे ग्रीन प्लांट्स को या प्लांट्स को खाते हैं, ठीक है, जैसे गाय भैंस वगैरह हो गए तो हर्बीवोर आते हैं। कार्निवोर वो होते हैं जो पूरी तरीके से आ, वो मीट वगैरह खाते हैं, ठीक है, वो कार्निवोर हो, हो गए। ओमनीवोर वो होते हैं जो जो कि दोनों खाते हैं, यानी कि घास फूस भी खा लेते हैं उसके साथ में जो मीट वगैरह वो भी खा लेते हैं। ये तीनों ही क्या किस में आते हैं, हेटरोट्रॉफ्स में ही आते हैं। अब प्लांट अपना भोजन फोटोसिंथेसिस से बनाते हैं, सबको पता है प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया से बनाते हैं, लेकिन प्रकाश संश्लेषण की रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, पानी का मॉलिक्यूल होता है, और किसकी प्रेजेंस में, सूर्य के प्रकाश सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में C six H twelve O six यानी कि ये बनता है ग्लूकोज, और उसके साथ में क्या निकलता है यहाँ पे ओ टू ऑक्सीजन गैस निकलती है और वाटर के मॉलिक्यूल निकलते हैं। ये कम्प्लीटली बैलेंस रिएक्शन है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, पत्तियों को प्लांट का किचन बोला जाता है। क्यों? क्योंकि पत्तियों में मौजूद होता है, हरे पार्ट में मौजूद होता है क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल में ही प्रकाश संश्लेषण वाली पूरी रिएक्शन होती है, ठीक है, इसी वजह से प्लांट का किचन बोला जाता है। अब प्लांट अपना खाना किस रूप में स्टोर करते हैं, क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि प्लांट अपना भोजन किस रूप में स्टोर करते हैं। तो देखिए होता क्या है, जैसे मान लीजिए खाना बना ग्लूकोज, तो ग्लूकोज तुरंत ही तो उनको एनर्जी नहीं चाहिए ना, जब जब भी चाहिए वो धीरे धीरे यूज़ करेंगे ना, तो एक्सेस जो ग्लूकोज है उसको वो स्टार्च के रूप में स्टोर कर देते हैं, यानी कि इसको हिंदी में बोलते हैं मंड के रूप में स्टोर कर देते हैं। अब जब मंड के, अच्छा यहाँ पे एक पॉइंट और क्लियर करती हूँ, जो ह्यूमंस होते हैं हम लोगों में, हम लोगों में भी तो ग्लूकोज ही होता है ना, तो ग्लूकोज किस फॉर्म में स्टोर होता है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्लांट में किस फॉर्म में स्टोर होता है भोजन, तो स्टार्च के रूप में, और ह्यूमंस में किस रूप में होता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में, ग्लाइकोजन, ये याद रखिएगा, ठीक है। क्लोरोफिल में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो क्लोरोफिल में मैग्नीशियम तत्व पाया जाता है, यानी कि मैग्नीशियम मेटल पाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, कंपटीशन में तो बहुत पूछा जाता है ये। अब होता क्या है कि कैसे गैसेस का एक्सचेंज होता है, कैसे सी ओ टू निकलती है, ओ टू आती है, ओ टू निकलती है, सी ओ टू जाती है, ऐसे ये सब कैसे होता है। तो ये क्या होता है, पत्तियों में बहुत छोटे छोटे पोर्स पाए जाते हैं, ठीक है, पोर्स रंध्र जिसको बोलते हैं, इसको इंग्लिश में स्टोमेटा बोलते हैं। तो स्टोमेटा के थ्रू ही गैसों का आदान प्रदान होता है, यानी कि गैस सी ओ टू का आना और ओ टू का जाना वो उसी पोर्स के थ्रू होता है। और जल वाष्प, और उसी जब स्टोमेटा इसे पोर है ये खुला ओपन हुआ, तो उसी टाइम पे जो पानी होता है, जल जो होता है वो वेपर के रूप में बाहर निकल जाता है, ठीक है, जल वेपर के रूप में, वाष्प के रूप में बाहर निकलता है। और ये करता कौन है कि स्टोमेटा अपने आप ओपनिंग क्लोजिंग नहीं करता है। ये देखिए नीचे जो डायग्राम है, मेरी आर्ट इतनी अच्छी नहीं है लेकिन मैंने बनाने की कोशिश की है कि देखिए बीन्स के शेप में जो दिख रहा है ना आपको, ये बीन्स के शेप में गार्ड सेल होते हैं। तो गार्ड सेल का काम जो होता है द्वार रंध्र कोशिकाएँ,
इनका काम होता है स्टोमेटा की ओपनिंग एंड क्लोजिंग करना, इनके स्टोमेटा को खोलना और बंद करना। और स्टोमेटा के थ्रू तो आपको बता ही दिया मैंने क्या होता है, गैसों का आदान प्रदान होता है, साथ में पानी का जल वाष्प का निकलना होता है। और यही पत्तियों द्वारा जल का वाष्प के रूप में निकलना, जो जल वाष्प के रूप में निकलती है, इसी को ही, इस प्रक्रिया को ही ट्रांसपायरेशन बोलते हैं, यानी कि हिंदी में वाष्पो उत्सर्जन बोलते हैं। कि जब पानी जल वाष्प के रूप में पत्तियों द्वारा स्टोमेटा के थ्रू निकल जाता है तो इसे वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, पत्तियों के अलावा, पत्तियों के अलावा जितने भी हरे भाग होते हैं उनमें भी प्रकाश संश्लेषण होता है, यानी कि तने वाले भाग में भी प्रकाश संश्लेषण होता है। अब यहाँ पे अगला पॉइंट है जो कि डिब्बे वाले पोर्शन से था, और एनसीईआरटी में जितना भी डिब्बे वाला पोर्शन होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। डेजर्ट प्लांट जितने भी मरुस्थलीय पौधे होते हैं इनमें ट्रांसपायरेशन को कम करने के लिए, यानी कि वाष्पोत्सर्जन को कम करने के लिए जो पत्तियाँ होती हैं वो सूल के रूप में, यानी कि बहुत टाइट हो जाती हैं या फिर इस पर कटीले कांटे निकल आते हैं, तो ये कटीली हो जाती हैं क्योंकि होता क्या है, ऑलरेडी उनको पानी की कमी होती है, अगर वो ट्रांसपायरेशन ट्रांसपायरेशन प्रक्रिया से जल वाष्प के रूप में निकाल देंगे तो उनको फिर बचेगा क्या ना, इसी वजह से वो पत्तियाँ कटीली हो जाती हैं। तो अब उनके में जो प्रकाश संश्लेषण होता है वो मोस्टली प्रकाश संश्लेषण तने से होता है, स्टेम से होता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक एक्टिविटी दे रखी थी जो कि बताया गया था कि आप स्टार्च टेस्ट कैसे करेंगे। स्टार्च का मतलब मंड का टेस्ट कैसे करेंगे। तो जो पत्तियाँ होती हैं, तो पत्तियों में मैंने क्या बताया, खाना अपना किस रूप में स्टोर करती हैं, स्टार्च के रूप में। तो अगर उस पत्तियों पे, उस पत्ती पे जो बाहर धूप में है या फिर ऐसे बाहर है, उसमें अगर आप 8 से 10 बूंद आयोडीन सोल्यूशन की डालेंगे तो अगर पत्ती का कलर ब्लू और ब्लैक हो जाता है तो क्या होगा, इसका मतलब उसमें मंड मौजूद है। अब वहाँ पे एनसीईआरटी में ये बात लिखी थी कि अगर आप किसी पेड़ को या किसी पत्ती को एक एक दो दिन पूरी रात अंधेरे कमरे में रखिए, यानी कि नो लाइट, और लाइट नहीं मिलेगी, सनलाइट नहीं मिलेगी तो प्रकाश संश्लेषण होगा नहीं, तो जितना भी उसके उसकी पत्ती में जितना भी स्टार्च मौजूद है वो सारा यूज़ हो जाएगा, और जब सारा यूज़ हो जाएगा तो तब आप आयोडीन टेस्ट करेंगे तो कोई भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, ये हरी पत्तियों के अलावा अन्य रंग जो होते हैं, जैसे कभी-कभी पत्तियों का लाल भूरा हो जाता है ना, तो उस समय होता क्या है कि क्लोरोफिल के हरे रंग को वो ढक लेते हैं, क्लोरोफिल के हरे रंग को ढक लेते हैं उसकी वजह से, लेकिन उसमें भी फोटोसिंथेसिस होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, प्लांट को नाइट्रोजन, नाइट्रो जो प्लांट, देखिए प्लांट होती क्या है, प्लांट नाइट्रोजन जो गैस होती है एन टू गैस, उसको नहीं समझते हैं, तो नाइट्रोजन को नाइट्राइट्स और नाइट्रेट्स के रूप में समझते हैं। इनके कंपाउंड होते हैं, नाइट्रोजन के यौगिक होते हैं, इनके रूप में प्लांट को समझ में आता है कि ये चीज़ उनकी ग्रोथ में हेल्प करती है। तो इसके लिए नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं एटमॉस्फेयर में, जो कि कन्वर्जन का काम करते हैं, एन टू को इसमें बनाना और इसको इसमें बनाना, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा शैवाल यानी कि एल्गे। एल्गे जो होते हैं ये अपना भोजन फोटोसिंथेसिस से बना लेते हैं। इसके बाद वाले पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी कंपटीशन के लिए सारे पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एल्गे में अपना एल्गे अपना भोजन फोटोसिंथेसिस से बना लेते हैं यानी कि शैवाल। अब आता है होस्ट और पैरासाइट, इनमें डिफरेंस समझिएगा।
होस्ट वो होता है जिस वह जीव जिसके शरीर पे किसी परजीवी को आश्रय या भोजन मिलता है। मतलब जैसे अगर बरगद का पेड़ लगा हुआ है तो इस पे आपने देखा होगा कि एक अमर बेल की सा वो बेल पे, पेड़ होता है जो कि इस पे ही फलता फूलता है, ठीक है। तो वो जिस पे फल फूल रहा है यानी कि बरगद का पेड़ क्या हो गया, होस्ट हो गया, और जो स्वयं अपने पोषण के लिए दूसरों पे निर्भर रहता है उसको परजीवी बोलते हैं। आप ऐसे भी समझ सकते हैं अगर कोई इंसान है तो इंसान के सर पे अगर जू है तो इंसान इज़ अ होस्ट, इंसान क्या हो गया, होस्ट हो गया, क्योंकि इंसान उसको क्या करेगा, उसका खून उसके लिए पोषण का काम करेगा, और जो जू है वो उसके लिए पैरासाइट हो जाएगा। ये बेस्ट एग्जाम्पल है। अदरवाइज मैं यहाँ पे एनसीईआरटी में जो मेंशन था अमर बेल का, अमर बेल इज़ अ पैरासाइट यानी कि परजीवी है, और बरगद का पेड़ हो गया होस्ट। नेक्स्ट है शिकारी पौधे। शिकारी पौधे आपने पढ़ाई है। अच्छा, अब यहाँ पे मैं क्वेश्चन पूछूंगी कि जो घटपर्णी पौधा होता है जिसको निपेंथिस बोलते हैं, है ना, ईवीएस में है, ठीक है, बहुत बार पूछा भी जाता है, इन सीबीएसई का तो फेवरेट क्वेश्चन है वो। निपेंथिस कहाँ पे पाया जाता है, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने पढ़ा है एनसीईआरटी, मैंने जो नोट्स प्रोवाइड कराए हैं उसमें भी मैंने लिखा हुआ है, एग्जैक्टली बताइएगा। अब शिकारी पौधे जो होते हैं उनके नाम दो पड़े हुए थे, दो नए नाम है याद रखिएगा, वेनस फ्लाई ट्रैप और सैंड्यू कीट बच्ची। और ये घड़े के शेप का होता है तो मैंने उसमें बताई है ये नेपेंथिस वाले में। अब ये है जो सहजीवी, सहजीवी बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, इसमें बहुत कंफ्यूजन रहती है कि कुछ जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं और अपना आवास और भोजन एक दूसरे से बांटते हैं। देखिए परजीवी में ऐसा था कि वो पूरी तरीके से दूसरे पे निर्भर हो जाता है, लेकिन सहजीवी में ऐसा होता है कि एक क्या करता है, एक भोजन प्रोवाइड कराता है तो दूसरा कहता है कि आओ हम तुमको रहने की जगह देंगे, ठीक है। जैसे कि अगर मान लीजिए आप किसी ऐसे घर में रह रहे हैं जिसके, जैसे मान लीजिए आपके पास घर नहीं था तो आपको एक घर मिला, लेकिन आप जॉब करते हैं, उसके घर में कोई जॉब नहीं करता, तो आप कमाने वाले हैं लेकिन घर तो किसी दूसरे का है ना। वही चीज़ है यहाँ पे भी, सहजीवी जो एक दूसरे पर आवास और भोजन के लिए एक दूसरे से अपना बांटते हैं। तो जैसे एग्जाम्पल में लाइकेन आ जाता है, तो लाइकेन में, लाइकेन किससे मिलकर बना होता है, शैवाल और कवक। जहाँ पे शैवाल, अभी मैंने बताया था कि शैवाल जो होते हैं एल्गे, वो फोटोसिंथेसिस से अपना खाना बना लेते हैं, तो ये भोजन प्रोवाइड कराता है किसको, कवक को, फंगस जो होता है फंजाई उसको। तो फंगस क्या करता है, आवास प्रोवाइड कराता है, आवास और जल और पोषक तत्व जो होता है वो प्रोवाइड कराता है कि अच्छा आओ मेरे ऊपर रहो, और उसके बदले में कवक को शैवाल खाना दे देता है, ठीक है। तो इस ये संबंध सहजीवी का होता है। अब एक संबंध और है सहजीवी का, उसके लिए आपको राइजोबियम बैक्टीरिया याद होना चाहिए। राइजोबियम बैक्टीरिया जो होते हैं ये दहलनी दलहनी फसलों, जो दाल वाली फसलें होती हैं उनकी जड़ों में पाए जाते हैं। तो इनका काम पहले समझिएगा, इनका काम होता है वायुमंडलीय नाइट्रोजन, जो नाइट्रोजन की गैस होती है उसको विलेय पदार्थों में परिवर्तित कर देना। वही विलेय पदार्थ मतलब जो हमारी प्लांट समझते हैं, जो यौगिक समझते हैं, उसमें परिवर्तित कर देना राइजोबियम का कार्य होता है।
राइजोबियम अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, तो ये क्या करते हैं, देखिए, तो जो चना, मटर, मूंग, सेम जितनी भी दहले दलहनी फसलें होती हैं उनकी जड़ों में मौजूद रहते हैं, यानी कि उन फसलों में रह, उनकी फसलों की जड़ों में रहते हैं ये, ठीक है, जड़ में, याद रखिएगा। तो जड़ में रह करके इनको बदले में वो खाना देते हैं और ये बदले में क्या करते हैं, नाइट्रोजन को कन्वर्ट करके करने का काम करते हैं, जो कि प्लांट की ग्रोथ में हेल्पफुल होती है। अतः यह सहजीवी संबंध होता है। इसी तरह ये सहजीवी संबंध होता है।
तो पहला पॉइंट है हमारा कि वायु में एक, वायु में क्या, क्योंकि वायु एक मिश्रण होता है, मिक्सचर होता है, तो वायु में क्या क्या पाया जाता है, तो 78% नाइट्रोजन है, 21% ऑक्सीजन है, और जो बचा हुआ 1% है उसमें क्या क्या है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि C O two, argon, methane, methane का फॉर्मूला होता है सी एच फोर, और जल वाष्प, जल वाष्प को इंग्लिश में वाटर वेपर कहते हैं। जो इंग्लिश वाले हैं उनको मैं इंग्लिश में बोल देती हूँ, तो उस पर ध्यान दिया करिए। और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी मेरे, ठीक है। तो ये सारे कंटेंट आते हैं वायु में। नेक्स्ट है कि वाहन से क्या निकलता है, जो व्हीकल्स होते हैं, व्हीकल से कार्बन मोनोऑक्साइड, क्योंकि जो पेट्रोल या डीजल होता है वो पूरी तरीके से ज्वलन नहीं, जल नहीं पाता है, उसका कंबशन पूरी तरीके से नहीं हो पाता है, तो सी ओ टू की बजाय कार्बन मोनोऑक्साइड निकल आती है। अब कार्बन मोनोऑक्साइड बहुत हार्मफुल गैस है, ये हम नेक्स्ट पॉइंट में देखेंगे। उसके अलावा वाहन से कार्बन मोनोऑक्साइड, यानी इसका फॉर्मूला होता है C O, carbon dioxide C O two, nitrogen के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ऐसे करके ऑक्साइड होते हैं, धुआं, ये सारे वायु प्रदूषक होते हैं, यानी कि वायु को प्रदूषित करने वाले होते हैं। तो अब देखते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड की क्या प्रॉपर्टी है। कार्बन मोनोऑक्साइड पेट्रोल और डीजल के अपूर्ण दहन से, यानी कि कंप्लीट कंबशन ना होने की वजह से उत्पन्न होते हैं। यह जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ये पॉइजनस गैस होती है, यह ब्लड में ऑक्सीजन वाहक क्षमता को कम कर देती है, यानी कि जो ब्लड के अंदर, देखिए आपको पता होगा हीमोग्लोबिन जो होती है, हीमोग्लोबिन में जो आपका ऑक्सीजन एफिनिटी की क्षमता होती है, ऑक्सीजन को पकड़ने की क्षमता बहुत अच्छी होती है, यानी कि ऑक्सीजन को ट्रैवल कराना जो होता है बॉडी में वो ब्लड के थ्रू ही होता है। अब बताइए ये क्या करता है, ये जो गैस होती है ये ऑक्सीजन की एफिनिटी की क्षमता को ही कम कर देती है, जिसकी वजह से दम घुटने की वजह से आपने सुना होगा कि जो अंगीठी वगैरह चलती है और अगर घर कमरे में दराज नहीं होती है तो दम घुटने की वजह से पूरी पूरी फैमिली या जो कमरे में लोग होते हैं उनकी डेथ हो जाती है। तो क्योंकि इसी वजह से, क्योंकि ये दम घोटने का काम करती है, दम घोटू गैस बोली जाती है इसीलिए सो, ठीक है। कार्बन मोनोऑक्साइड याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बहुत आते हैं। अब देखते हैं वहाँ एनसीईआरटी में दे रखा था कि धूम कोहरा क्या है। तो धूम कोहरा धुएं में जब नाइट्रोजन के ऑक्साइड जो चिमनियों से या जो फैक्ट्री से जो धुएँ निकलते हैं या व्हीकल से जो धुएँ निकलते हैं, तो उनमें नाइट्रोजन के ऑक्साइड प्लस अन्य प्रदूषक कुछ और पॉल्यूटेंट प्लस कोहरा, जब ये सब मिल करके क्या आपको धुंधली धुंधली सी सर्दियों के टाइम में जो दिखता है, स्पेशली दिल्ली में आप देखने को मिलेगा, वो धूम कोहरा होता है। इससे दमा, खांसी और बच्चों में सांस के साथ हरहराहट जैसी समस्याएं आती हैं। अब सी एफ सी क्या होती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन।
तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग रेफ्रिजरेटर, एसी, एरोसॉल फुहार में किया जाता है। कहाँ होता है? फ्रिज और एसी बहुत अच्छे से याद रखिएगा, यहाँ एरोसॉल फुहार दे रखा है, वहाँ पे भी यूज़ होता है। इनका, इसका हार्मफुल इफेक्ट क्या है? तो सीएफसी का हार्मफुल इफेक्ट होता है कि हमारे एटमॉस्फेयर में, देखिए हमारे एटमॉस्फेयर में खूब सारी लेयर पाई जाती है ना, खूब सारी क्या मतलब पांच लेयर, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर और मेसोस्फेयर, एक्सोस्फेयर, ऐसे करके जो लेयर होती हैं उसमें हमारी जो स्ट्रेटोस्फेयर होती है सेकेंड वाली लेयर, आई थिंक उसको समताप मंडल बोलते हैं, ठीक है, क्षोभ मंडल, समताप मंडल। समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है, ओ थ्री, ठीक है, ओजोन की परत पाई जाती है। ओजोन की परत क्या करती है? यूवी रेस, सूर्य से आने वाली यूवी रेस यानी कि पराबैंगनी किरणों को, अल्ट्रावायलेट रेस को से पृथ्वी को बचाती है। तो अब ये सीएफसी क्या करता है, उसी ओजोन परत में छेद कर दे रहा है, ठीक है। अब होल होने की वजह से वो जो यूवी रेज हैं वो अर्थ में इंटर कर जा रही हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां होती हैं। पूछा जाता है कि मान लीजिए यूवी रेज से कौन-कौन सी समस्या आ जाती हैं या ओजोन लेयर के जो डिप्लीशन से, क्षय होने से क्या बीमारियां फैल रही हैं, तो स्किन कैंसर फैल रहा है, ठीक है, इम्यून सिस्टम आपका गड़बड़ हो जा रहा है, इम्यून सिस्टम की डिफिशेंसी हो रही है, और अब ब्लाइंडनेस जैसी समस्या, आँखों की रोशनी का कम हो जाना, ये सारी समस्या आती हैं। अब एसिड रेन देखते हैं, क्या एसिड रेन क्या होता है? S O two, N O two, N two O, N O, यही है नाइट्रोजन की ऑक्साइड। देखिए नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड और नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड, ये जो ऑक्साइड है और साथ में एस ओ टू यानी कि सल्फर के ऑक्साइड, ये जैसे ये गैसें जलवाष्प से रिएक्ट करके यानी कि वाटर वेपर, जब ये सारी गैसें वाटर वेपर के साथ रिएक्ट करती हैं तो क्या बना देती हैं? सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि एच टू एस ओ फोर, ये एक एसिड है, खतरनाक एसिड है वो भी, और नाइट्रिक एसिड यानी कि एच एन ओ थ्री बना देती हैं, ठीक है, बहुत खतरनाक एसिड होते हैं। और सोचिए ये आपके एटमॉस्फेयर में बनता है और ये सारी गैसेस कहाँ निकलती हैं? सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये जो आसपास की चिमनियाँ या फैक्ट्रियाँ होती हैं उनके थ्रू निकलता है, या फिर अब जो व्हीकल्स होते हैं उनके थ्रू निकलता है। तो ये अम्ल बना देते हैं और यही अम्ल पानी के साथ ज़मीन पे गिरता है। जब बारिश बारिश होती है तो वर्षा के साथ ज़मीन पे गिरता है। ये नाम याद रखिएगा, सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड। तो यही जब बारिश के साथ गिरता है तो उसे एसिड रेन बोला जाता है। अब एसिड रेन ज़्यादातर देखने को कहाँ मिलती है? ताजमहल के पास देखा होगा आपने कि ताजमहल का जो पीला रंग हो जा रहा है, संगमरमर उसका पीला हो जा रहा है, इसे संगमरमर कैंसर भी कहते हैं। तो ये होता कैसे है? क्योंकि आगरा और उसके चारों ओर जो रबड़ फैक्ट्री है या व्हीकल्स बहुत चलते हैं, या मथुरा सब सबसे ज़्यादा है मथुरा तेल रिफाइनरी, ठीक है, इससे जो गैस निकलती है ये यही एस ओ टू और एन ओ टू होती हैं, ये सारी गैसेस होती हैं। तो ये सारी क्या करती हैं, अम्ल वर्षा कराने में हेल्पफुल है। इसी वजह से जो ताजमहल है, ताजमहल का रंग धीरे धीरे पीला हो रहा है, इसी ही संगमरमर कैंसर कहा जाता है।
तो सुप्रीम कोर्ट ने मना भी किया है कि आप वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल करें इन सब चीज़ों को। और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि हमको फिर यूज़ क्या करना चाहिए, अगर हम ये नहीं करेंगे वो नहीं करेंगे तो फाइनली करेंगे क्या, सीएनजी का यूज़ करने पे उन्होंने कहा है कि compress natural gas, full form याद रखिएगा, संपीड़ित प्राकृतिक गैस, इंग्लिश में है कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस, सीएनजी हो गया। एलपीजी जो हमारे क्या सिलेंडर में भरा होता है घर के, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। अब मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बता देती हूँ, इसमें पूछा जाता है कौन सी गैस होती है मेनली, तो इसमें ब्यूटेन होती है, ठीक है, ब्यूटेन ज़्यादा मात्रा में होती है। तो ब्यूटेन का फॉर्मूला होता है सी फोर एच टेन, ठीक। फॉर्मूला याद ना करिए लेकिन नाम याद रखिएगा कि लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। मोटर वाहनों से सीसा रहित पेट्रोल का उपयोग करना चाहिए। देखिए अब सीसा रहित मतलब शीशा ना हो, ठीक है, जो पेट्रोल में जो शीशा वाला ना हो उसका यूज़ करना चाहिए मोटर व्हीकल्स में, क्लियर। तो ये सारे यूज़ करने चाहिए। उसके अलावा आपको ये तो पता ही होगा कि जो विंड एनर्जी होती है, टाइडल एनर्जी होती है, जो आपको कभी ख़त्म नहीं होती है, सोलर एनर्जी है, इनका यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। कोयला, पेट्रोलियम, इनका यूज़ कब करना चाहिए, क्योंकि ये सीमित है। <clears throat> नेक्स्ट है ग्रीन हाउस इफेक्ट, यानी कि पौधा घर प्रभाव। ये मुझे पहली बार पता चला था कि इसको हिंदी में पौधा घर प्रभाव कहते हैं, लेकिन इंग्लिश में ग्लो ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो देखिए ग्रीन हाउस इफेक्ट अच्छा है, हमारे एटमॉस्फेयर के लिए अच्छा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा हो गया है, इसी वजह से ये अब हानिकारक रूप लेने लगा है। तो यहाँ बताया गया सूर्य के सूर्य के विकिरण, विकिरण मतलब रेडिएशन जो आती हैं वो कुछ भाग पृथ्वी पर अवशोषित कर लेती हैं और कुछ भाग रिफ्लेक्ट होकर के अंतरिक्ष में वापस चला जाता है। ये रुका हुआ जो रेडिएशन है यही पृथ्वी को और गर्म बनाता है। इससे इसके लिए सी ओ टू अधिक उत्तरदायी, यानी कि सी ओ टू जो होती है वो वापस जाने नहीं देती, जो रेडिएशन है उसको जल्दी वापस जाने नहीं देती, जिसकी वजह से पृथ्वी और गर्म होती जा रही है। तो सी ओ टू सीमित मात्रा में है तो पृथ्वी ठीक ठीक गर्म रहेगी, लेकिन अगर थोड़ा सा भी ज़्यादा हुआ ना तो पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ जाएगा और टेम्परेचर बढ़ने से ग्लेशियर पिघलने लगते हैं और फिर आगे आपको पता ही कितना इफेक्ट होता है। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट इसलिए बोला गया कि आपने नर्सरी वगैरह में देखा होगा, जो नर्सरी पेड़ों की नर्सरी होती है वहाँ पे कांच का एक घर होता है जिसके अंदर हीट आ तो जाती है लेकिन वापस नहीं जा पाती, इसी वजह से इसको ग्रीन हाउस इफेक्ट बोला गया है। ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है? ग्लोबल वार्मिंग का मतलब है जो डे बाय डे पृथ्वी का टेम्परेचर जो बढ़ रहा है, ठीक है। पॉइंट फाइव, एक लाइन लिखी थी उसमें एनसीईआरटी में कि पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस भी बढ़ने से इतना ज़्यादा प्रभावित हो जाता है, पूरी पृथ्वी का संतुलन बिगड़ने लगता है। इसीलिए हम लोगों को सी ओ टू पे कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि सी ओ टू सबसे ज़्यादा मददगार है इस ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए। तो ग्लोबल वार्मिंग मगर सी ओ टू की मात्रा अधिक होने से वायुमंडल के तापमान में वृद्धि हो रही है। जो तापमान में वृद्धि होती है इसी को ही बोला जाता है ग्लोबल वार्मिंग। अब ग्लोबल वार्मिंग के लिए गैसेस कौन सी, हाँ, कौन सी हेल्पफुल है जो कि ग्लोबल वार्मिंग करती हैं? तो एक तो आपको सी ओ टू पता ही है, ठीक है। उसके अलावा ये नाम याद रट लीजिए एकदम, हर किसी भी एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड। देखिए नाइट्रस बोला मैंने, एन टू ओ, जल वाष्प यानी कि वाटर वेपर हो गया, सी ओ टू हो गया, और ओजोन, जो ओजोन गैस होती है वो भी ग्लोबल वार्मिंग कराने में हेल्प करती है। हालांकि ये चीज़ बिल्कुल गलत है, इसीलिए इन सारी गैसेस पे कंट्रोल करना चाहिए। इसी चक्कर में इसी को कम करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था, ठीक है। ये यूपी टेट में क्वेश्चन कई बार शायद आ चुका है कि क्योटो प्रोटोकॉल या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है कब हुआ था, तो 1992 में हुआ था। इसका, इसमें ये कहा गया था, ये एक सम्मेलन था जिसमें कई देशों ने हस्ताक्षर किया था और कहा था कि हम आगे जाकर के जो ग्लोबल वार्मिंग गैसेस हैं इनके उत्सर्जन में कमी लाएंगे। तो ग्लोबल वार्मिंग कम करने के लिए ये क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था। देखते हैं कुछ दिवस हैं। जल दिवस बाईस मार्च को, पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल को, जैव विविधता दिवस यानी कि बायोडाइवर्सिटी डे बाईस मई को, और वन महोत्सव महीना है, दिवस नहीं है, ठीक है। ये वन महोत्सव कौन से महीने में मनाया जाता है, तो जुलाई के महीने में मनाया जाता है। इसमें खूब सारे पेड़ लगाए जाते हैं। अभी ये गंगा कार्य परियोजना, तो 1985 में गैप, इसको शॉर्टकट में आपको गैप भी लिखा मिलेगा, गंगा कार्य परियोजना आई थी, गंगा एक्शन प्लान, तो 1985 में आई थी। I think इस टाइम जो प्राइम मिनिस्टर थे वो राजीव गांधी जी थे, क्योंकि यूपी टेट में मैंने ये लाइन पढ़ी थी। और 2016 में स्वच्छ गंगा मिशन आया था, तो स्वच्छ गंगा मिशन तो सुना ही होगा, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लाया गया था 2016 में। बस इनकी सन याद रखिएगा, 1985 में गंगा एक्शन प्लान और 2016 में स्वच्छ गंगा मिशन। अब जल प्रदूषण के बारे में पढ़ते हैं। देखिए जो रसायन निकलते हैं, जो फैक्ट्रियों से जो केमिकल्स निकलते हैं और डायरेक्ट वो नदी में गिरा दिए जाते हैं, तो उन रसायनों में आर्सेनिक, लेड और फ्लूआइड, फ्लूोराइड, ठीक है, फ्लोराइड, जो पौधे और पशुएं अविषता उत्पन्न करते हैं, यानी कि पौधे और पशुओं में आविषता उत्पन्न कर देते हैं। उनकी, उनके अंदर देखिए जेनेटिक डिफरेंस भी आ जाता है, उसके अलावा पॉइजनस भी हो जाते हैं। तो ये जल प्रदूषण की वजह से हो जाता है। और फर्टिलाइजर, अब ये लाइन देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ये आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्यों इनके पहुंचने से जो जल में जीव होते हैं वो मरने लगते हैं। देखिए फर्टिलाइज़र यानी कि उर्वरक जो होते हैं उनमें जो मौजूद नाइट्रेट और फॉस्फेट होता है, नाइट्रेट और फॉस्फेट तालाब में शैवाल उगने में मदद करते हैं, तालाब में शैवाल को बनाने में मदद करते हैं। अब देखिए बनाना इनकी शैवाल के लिए पोषक का काम करते हैं, तो यहाँ तक तो ठीक रहा, लेकिन जब ये शैवाल मर जाते हैं तो कौन उन्हें खाएगा? जीवाणु खाएंगे ना, बैक्टीरिया खाएंगे, जो सैप्रोफाइट होते हैं वो उन्हें खाते हैं। तो इन्हें भोजन के रूप में लेने के लिए जब वो उनको खाते हैं तो उन उस खाने की प्रक्रिया में उनको ऑक्सीजन की अधिक आवश्यकता होती है, ठीक है। इसको मैंने देखिए ब्लैक पेन से लिखा है कि ऑक्सीजन की अधिक आवश्यकता होती है, और ऑक्सीजन लेंगे कहाँ अगर ये बैक्टीरिया खाएंगे तो, तो ऑक्सीजन पानी में है ना वो बैक्टीरिया, तो पानी की ही तो ऑक्सीजन लेंगे वो, जिसकी वजह से पानी में O2 का स्तर कम होने लगता है। और O2 का स्तर जब पानी में कम हो जाएगा तो जलीय जीव मर जाएंगे, क्योंकि जलीय जीव जो होते हैं जैसे मछली वगैरह है, तो ये पानी में घुली हुई ऑक्सीजन लेती है।
इसीलिए अगर पानी में ऑक्सीजन की कमी हुई तो ये जलीय जीव मरने लगते हैं। अच्छा, आपको ये क्या ये पता है कि ये मैं क्लास टेंथ में एक पॉइंट है कि जो जलीय जीव होते हैं, एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, उनका ब्रीथिंग रेट बहुत हाई होता है। जैसे हम लोग बहुत आराम से सांस लेते हैं, वो लोग बहुत जल्दी जल्दी लेते हैं। क्यों? क्योंकि पानी में घुली हुई जो ऑक्सीजन है उसकी मात्रा कम होती है as compare to the oxygen present in the air. जो बाहर एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है वहाँ तो ज़्यादा ऑक्सीजन प्रेजेंट है, पानी में घुली हुई ऑक्सीजन कम है, जिसकी वजह से उनका ब्रीथिंग रेट हाई होता है। आप ऐसे एग्जाम्पल ले सकते हैं कि जब हम लोग की चेहरे पे कोई अगर पिलो रखेगा तो हम लोग तेज़ तेज़ सांस लेने लगेंगे ना, वैसे उनके साथ होता है। जल से होने वाले रोग, ये लास्ट दो पॉइंट है। जल से होने वाले रोग कौन से हैं? हैजा, टाइफाइड, पीलिया, और ये सारे रोग होते हैं। और जल को शुद्ध करने की रासायनिक विधि के लिए क्लोरोनीकरण यानी कि क्लोरीन डाला जाता है। और क्लोरीन भी बहुत अधिक मात्रा में नहीं, सीमित मात्रा में डालना चाहिए जिससे वो शुद्ध हो सके, या फिर ब्लीचिंग पाउडर भी जल की सफाई के लिए डाला जाता है। फाइव आर्स का फुल फॉर्म पूछा जाता है तो रिड्यूस, रीयूज़, यानी कि रिड्यूस का मतलब कम उपयोग करना, रीयूज़ दोबारा उपयोग करना, रिसाइकिल पुनः चक्रण करना, रिकवर मतलब पुनः प्राप्त करना, और रिफ्यूज़ बिल्कुल मना ही कर देना। तो यही तरीका है अपने इन्वायरमेंट को बचाने का। क्लियर?
So the first point is सूक्ष्म जीव यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के एनसीईआरटी में जो जितना लिखा हुआ है वही पॉइंट वाइज मैंने बनाया हुआ है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के चार ग्रुप होते हैं। पहला जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ, शैवाल, यानी कि बैक्टीरिया, फंगाई और प्रोटोजोआ और एल्गे। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट है कि विषाणु यानी कि वायरस जो होते हैं इन सबसे भिन्न क्यों है? वायरस भी एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही है, लेकिन वो इन सबसे डिफरेंट क्यों है? क्योंकि ये केवल परपोषी में ही गुणन करते हैं, यानी कि इनको कोई ना कोई एक जीव चाहिए होता है जब तक ये अदरवाइज़ ये इनएक्टिव मोड में रहते हैं, जैसे किसी जीव में एंटर करते हैं ये एक्टिव हो जाते हैं। जैसे कोरोना वायरस आप एग्जांपल ले ले सकते हैं कि कोरोना वायरस क्या होता है, जैसे ही बॉडी में एंटर करता है तो ये गुणन करने यानी कि अपने मल्टीपल बनाने लगता है और बहुत जल्दी अपनी संख्या को बढ़ा देता है। तो वायरस से होने वाले कौन से रोग हैं? तो वायरस होने वाले रोग हैं जुकाम, इन्फ्लुएंजा, खांसी, इसके अलावा और भी हैं जो कि आपको लास्ट में मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट है प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ से कौन से रोग होते हैं? तो अतिसार और मलेरिया। बैक्टीरिया से टाइफाइड, टीबी, हैजा। अभी इन रोग के नाम याद रखिएगा, हो सकता है ऐसे ही पूछ ले कि टाइफाइड किस जीवाणु की वजह से या फिर किस माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से होता है, तो टाइफाइड बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। नेक्स्ट पॉइंट है जीवाणुओं के नाम। जी जो बैक्टीरिया होते हैं, जीवाणु मतलब बैक्टीरिया होते हैं, वो कैसे होते हैं? वो या तो स्पाइरल होंगे या तो छड़नुमा होंगे, यानी कि तो या तो गोल गोल टाइप में होंगे या तो छड़ी टाइप में होंगे। शैवाल के नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो शैवाल के नाम यानी कि एल्गे के नाम है क्लेमाइडोमोनास और स्पाइरोगाइरा। ये दोनों नाम बहुत अच्छे से याद रखिएगा, क्लेमाइडोमोनास और स्पाइरोगाइरा। नेक्स्ट है प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ में अमीबा और पैरामीशियम मेंशन था। कवक, कवक अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है। एल्गे और कवक के नाम जरूर याद रखिएगा। कवक में राइजोपस है, पेनिसिलिन है और एस्परजिलस है। पेनिसिलिन बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी मैं आगे शायद बताऊंगी भी, पॉइंट में है।
नेक्स्ट पॉइंट है, कहाँ पाए जाते हैं, यानी कि जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं वो जीवाणु, कुछ शैवाल, प्रोटोजोआ, ये एक कोशिकीय होते हैं, यानी कि यूनिसेलुलर होते हैं। शैवाल और कवक बहुकोशिकीय होते हैं, यानी कि एल्गे और फंगस जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। ये बर्फ, गरम, दलदल, मरुस्थल, मनुष्य में यानी कि जीव में पाए जाते हैं। दही में कौन सा बैक्टीरिया होता है जिसकी वजह से दही का जो दही जमता है दूध से, वो होता है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया। इस बैक्टीरिया का नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है किण्वन। किण्वन का मतलब है फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन की खोज किसने की थी? तो लुई पाश्चर ने की थी। कब की थी? अठारह सौ सत्तावन। अठारह सौ सत्तावन में हमारे यहाँ क्रांति हुई थी ना, तो उसी क्रांति में याद रखिएगा हमारे यहाँ क्रांति हो रही थी, वहाँ पे फर्मेंटेशन की खोज हुई थी। किसने की थी? लुई पाश्चर ने। लुई पाश्चर ने किया क्या था कि चीनी के, ये कैसे होता है, मतलब चीनी के अल्कोहल में चीनी को जब सड़ाया जाता है ना, फर्मेंट किया जाता है, वो अल्कोहल का रूप ले लेता है। अल्कोहल में परिवर्तन की प्रक्रिया किण्वन कहलाती है। ये वही लिखा हुआ है कि चीनी को जब बहुत दिन तक फर्मेंट किया जाता है तो वो अल्कोहल का रूप ले ले लेती है, इसी को ही फर्मेंटेशन बोलते हैं। ईस्ट तीव्रता से जनन करके श्वसन के दौरान सी ओ टू निकालते हैं, ठीक है। जब वो जो बुलबुले मिलते हैं, जो बबल्स दिखते हैं, वो सी ओ टू के ही होते हैं, ठीक है। एंटीबायोटिक के नाम, जो हम लोग एंटीबायोटिक खाते हैं उनके नाम जो बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करता है, तो पेनिसिलिन बताया था ना अभी, फंगस अभी मैं बताऊंगी। तो ये जो पेनिसिलिन फंगस होता है, इसी से ही एंटीबायोटिक जो दवा बनाई गई थी वो इसी फंगस से बनाई गई थी, क्योंकि ये बैक्टीरिया से लड़ने में मददगार होता है। और स्ट्रेप्टोमाइसिन और टेट्रासाइक्लिन और एरिथ्रोमाइसिन, इनके नाम इंपॉर्टेंट है। पेनिसिलिन, स्ट्रेप स्ट्रेप्टोमाइसिन और टेट्रासाइक्लिन और एरिथ्रोमाइसिन। पेनिसिलिन की माइसिन जिसमें आएगा वो तो एकदम याद रखिएगा, माइसिन, स्ट्रेप्टो और एरिथ्रो। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो पेनिसिलिन की खोज उन्नीस सौ उनतीस में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग्स ने की थी। वही फंगस हरे रंग का होता है और ये एंटीबायोटिक के रूप में दवा बनाने में यूज़ किया जाता है। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो चेचक एडवर्ड जेनर ने की थी, एडवर्ड जेनर जेनर ने की थी सत्रह सौ अट्ठानबे में। पूरा एनसीईआरटी में मेंशन है, उतना ही लिखा है मैंने। Polio drop in is vaccine, जो पोलियो ड्रॉप है वो एक तरीके की वैक्सीन है, ठीक है। अच्छा ये पता है ना कि वैक्सीन में क्या किया जाता है, उसी का वो जो वायरस है उसी से लड़ने की दवा उसी से बनाई जाती है और इनएक्टिव फॉर्म में हमारी बॉडी में इंटर किया जाता है ताकि हमारी शरीर में एंटीबॉडी बन सके उसके खिलाफ। नेक्स्ट है साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया और नील हरित शैवाल जो होते हैं ये वायुमंडल में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण, स्थिरीकरण का मतलब होता है फिक्सेशन करते हैं, फिक्सेशन करते हैं, यानी कि नाइट्रो अगर नाइट्रेट के फॉर्म में है तो उसको नाइट्रोजन गैस बना देते हैं, या नाइट्रोजन है तो उसको नाइट्राइट या नाइट्रेट बना देते हैं। तो नाइट्रोजन को वायुमंडल में फिर से बनाने में हेल्प करते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है हानिकारक सूक्ष्मजीव। ये रोगवाहक होते हैं जो हानिकारक सूक्ष्मजीव होते हैं। देखिए सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म खराब नहीं होते हैं, कुछ अच्छे भी होते हैं और कुछ गड़बड़ भी होते हैं, तो कुछ रोगवाहक भी होते हैं। नेक्स्ट है कम्युनिकेबल डिसीज़ और नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़। देखिए दो टाइप की डिसीज़ होती है, कम्युनिकेबल और नॉन कम्युनिकेबल। कम्युनिकेबल डिसीज़ वो होती हैं जो किसी के संपर्क में आने पे फैल जाती हैं, तो उसको कम्युनिकेबल बोलेंगे, और नॉन कम्युनिकेबल होती है जो किसी के संपर्क में आने पे नहीं फैलती हैं, ठीक है, तो उसको नॉन कम्युनिकेबल बोलते हैं। अब यहाँ पे है हैज़ा और सर्दी जुकाम, मतलब ये किसी मीडियम के थ्रू, मान लीजिए किसी के आप बात कर रहे हैं तो बात एयर के थ्रू फैल जाती है, तो हैज़ा और सर्दी जुकाम इसके एग्जाम्पल हो गए। एनोफिलीज मादा मच्छर जो है वो मलेरिया का वाहक होता है, तो मलेरिया पैरासाइट है। एडीज़ मच्छर से डेंगू होता है, डेंगू वायरस है, ठीक है। तो ये बस एकदम वन लाइनर है, इसको एक बार आ, मतलब एक बार सुनिए, फिर हर रोज़ अगर इसको लाइक वीडियोस में डाल दीजिए और रोज़ सुनिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है एंथ्रेक्स रोग। एंथ्रेक्स रोग जो है वो रॉबर्ट कोच ने इसकी खोज की थी, बताया था कि एंथ्रेक्स रोग एंथ्रेसिस जीवाणु से होता है, बैसिलस एंथ्रेसिस जीवाणु से, नाम में ही है उसका, और कब, 1876 में। वायरस से होने वाले रोग कौन से हैं? वायरस से होने वाले वाले रोग में खसरा हो गया, चिकन पॉक्स यानी कि चेचक हो गया। चेचक की खोज किसने की थी? एडवर्ड जेनर ने की थी। पोलियो, हेपेटाइटिस हो गया। नेक्स्ट है पौधे में होने वाले कौन कौन से रोग होते हैं, तो एनसीईआरटी में तीन रोग मेंशन थे, इनको बहुत अच्छे से तैयार करिए करिएगा। देखिए प्लांट हमारा, प्लांट और एनिमल हमारा सब जो सब थीम है वो भी है, इसीलिए पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लांट में हमारा नींबू कैंकर रोग होता है जो कि बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। गेहूं का रस्ट जो होता है वो फंगस से होने वाला रोग है। भिंडी की पीत वायरस से होने वाला रोग है। नेक्स्ट है पाश्चरीकरण, पैस्चराइजेशन। तो पैस्चराइजेशन में क्या होता है कि दूध को 70 डिग्री सेल्सियस पे 15 से दूध को 70 डिग्री सेल्सियस पे 15 से 30 सेकंड के लिए गर्म करके एकाएक अचानक से ठंडा कर दिया जाता है। मतलब 70 डिग्री सेल्सियस पे पहले खौलाते हैं और उसके बाद 15 से 30 सेकंड के लिए मतलब उसको सत्रह सत्तर डिग्री पे गर्म करते हैं और अचानक से उसको ठंडा कर दिया जाता है, जिससे उसमें जो जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनकी ग्रोथ रुक जाती है। तो इस प्रक्रिया की खोज किसने की थी? इस प्रक्रिया की खोज की थी लुई पाश्चर ने। तो जिन्होंने जिसकी भी खोज की है उसका नाम याद रखिएगा।